इन दो लेक्चर में कॉकरोच ब्रेन में सेट कर देंगे। मूवी देखिए बादशाह, बादशाह वो एक शूज पहनता है और खड़ी दीवार में चढ़ जाता है। बस कभी कभी इसको भी बादशाह बनना होता है तो अपने एरोलियम वैक्यूम क्रिएटर होता है उसको दबाता है और खड़ी दीवार पर चढ़ के चला जाता है बादशाह, ठीक है। हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। तो इंडिया के इस बेहतरीन चैनल पर आप सभी बच्चों का again and again most welcome. तो बेटा हमारी जो सीरीज चल रही थी संजीवनी, जिसका आज थर्ड लेक्चर है, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल, इसमें हमारा टिश्यू वाला पार्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, कॉकरोच वाला पार्ट हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो आज का हमारा टारगेट होगा बस मस्कुलर और nervous tissue को मैं ब्रीफ में जो एनसीईआरटी ने दे रखा है वो क्लियर कराऊंगा और कंटिन्यू करूंगा कॉकरोच। तो आज का और एक अगला लेक्चर कॉकरोच का होगा, इन दो लेक्चर में कॉकरोच ब्रेन में सेट कर देंगे। क्लियर है बिल्कुल? तो कंटिन्यू करते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज का टारगेट क्लियर है ना बिल्कुल? हम कवर करने वाले हैं मस्कुलर और nervous tissue और कॉकरोच, ठीक है। ओके बेटा, तो सबसे पहले बात आती है बोन्स की। क्लियर है बिल्कुल? सबसे पहले बात आती है बोन्स की, ठीक है। तो अगर हम बोन्स की बात करते हैं तो बोन्स में सबसे पहले हम बात करेंगे कंपोजिशन। भाई कंपोजिशन मेन है भाई, कंपोजिशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कि बोन में एक्चुअल में क्या क्या होता है, उसको कैसे डिवाइड कर रखा है। बेसिक कंपोजिशन तो वही है, कार्टिलेज में जो हमने पढ़ा था, तो कार्टिलेज में हमने पढ़ा था कार्टिलेज की प्रॉपर्टी। भाई कार्टिलेज कैसे होते हैं? कार्टिलेज की अगर बात करते हैं तो सॉलिड होते हैं, तो बोन भी सॉलिड होते हैं, पर कार्टिलेज कंप्रेसिबल होते हैं, पर बोन कंप्रेसिबल नहीं होते, यानी प्लाइबल नहीं होते, बोन हार्ड होते हैं। इसलिए बोन कंप्रेस करने पर टूट जाते हैं, कार्टिलेज कंप्रेस करने पर टूटते नहीं है। क्लियर है? तो बोन की अगर बात करते हैं हार्ड होते हैं, ठीक है, बट नॉन प्लाइबल होते हैं। कैसे होते हैं? नॉन प्लाइबल। क्लियर है बिल्कुल? हार्ड होते हैं भाई, कार्टिलेज भी हार्ड थे पर वो प्लाइबल थे, ये नॉन प्लाइबल है, नॉन कंप्रेसिबल है। क्लियर है बिल्कुल? अब बात करते हैं बेसिक कंपोजिशन। भाई कार्टिलेज में हमने तीन चीजें बताई थी, ठीक है। जैसे हमने बात की थी कार्टिलेज में क्या क्या होता है, कार्टिलेज में मैट्रिक्स होता है, तो यहां पर भी मैट्रिक्स होगा, ठीक है। कार्टिलेज के अंदर हमने बात की थी बेटा फाइबर्स होते हैं, यहां पर भी फाइबर्स होंगे, ठीक है। कार्टिलेज में हमने बात की थी सेल्स होती हैं, तो यहां पर भी सेल्स होती हैं। क्लियर है बिल्कुल? तो सेम वही चीज यहां पर भी आपको देखने को मिलने वाली है। कंटिन्यू करते हैं बेटा बेसिक कंपोजिशन। अगर मैं कंपोजिशन की बात करता हूं, ठीक है, तो यही तीन चीजें हम यहां भी क्लेरिफाई करने वाले हैं बेटा। जैसे नंबर वन, ठीक है, जैसे नंबर वन हम बात करते हैं, ठीक है, किस चीज की बात करते हैं भाई? क्या होगा यहां पर? सेल्स होंगे। यहां पर क्या क्या होगा? सेल्स होंगे। सेल्स को मैं नीचे देखता हूं, ठीक है, ये ऐसे, एक मिनट, सेल्स होंगे बेटा यहां पर, भाई कार्टिलेज में भी सेल्स थे, ठीक है। और यहां हमने बात की थी बेटा मैट्रिक्स की, तो यहां पर भी मैट्रिक्स होगा, ठीक है। कार्टिलेज में हमने बात की थी फाइबर्स की, तो यहां पर भी फाइबर्स होंगे, यहां पर भी फाइबर्स होंगे, ठीक है। तो वही तीनों चीजें हमने कार्टिलेज में डिस्कस की थी और वही तीनों चीजें हम यहां डिस्कस कर रहे हैं। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? यस या नो? समझ पा रहे होगे, ठीक है। यहां तक की बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं कार्टिलेज और बोन के कंपोजिशन में डिफरेंस, कार्टिलेज और बोन के कंपोजिशन में डिफरेंस याद आया? तो तीनों चीजें यहां पर भी थी, तीनों चीजें वहां पर भी है, ठीक है। मेरी बात समझ रहे हो? पर कार्टिलेज के केस में मैंने बात की थी आपसे किस चीज की? फाइबर्स की। तो फाइबर्स में मैंने वहां दो टाइप के फाइबर बताए थे, कोलेजन फाइबर भी डिस्कस किए थे और इलास्टिन फाइबर भी डिस्कस किए थे, ठीक है। क्योंकि कार्टिलेज इलास्टिक भी होते हैं, कार्टिलेज हार्ड भी होते हैं। थ्री टाइप के कार्टिलेज बताए थे मैंने, ठीक है, हाइलिन कार्टिलेज, फाइब्रस कार्टिलेज, ठीक है, और इलास्टिक कार्टिलेज, याद आया? तो वहां दोनों टाइप के फाइबर देखने को मिल सकते हैं। पर अगर मैं बात करता हूं बोन्स की, तो यहां मेनली कोलेजन फाइबर देखने को मिलते हैं, मेनली कोलेजन फाइबर देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर हम बोन की बात करते हैं, अगर हम बोन की बात करते हैं, अच्छा मैट्रिक्स को मैं लेके चलता हूं, तो फाइबर्स में आपको क्या रखना है? ओनली कोलेजन फाइबर, यहां ओनली कोलेजन फाइबर देखने को मिल रहा है। हाँ, अगर मैट्रिक्स की बात करते हैं तो मैट्रिक्स पे क्वेश्चन आता है। अब मैट्रिक्स पे क्वेश्चन क्या आएगा? यहां कंपोजिशन पर क्वेश्चन आएगा, मैट्रिक्स की कंपोजिशन पर क्वेश्चन आएगा। क्या क्वेश्चन आएगा? अगर मैट्रिक्स की कंपोजिशन की बात करते हैं तो मैट्रिक्स के अंदर ऑर्गेनिक सबस्टेंस भी होते हैं और इनऑर्गेनिक सबस्टेंस भी होते हैं, ठीक है। तो अब मैट्रिक्स में हम बात करेंगे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सबस्टेंस की। ये क्या हो रहा है? ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक सबस्टेंस, ठीक है, organic substance and inorganic substance. अगर मैं ऑर्गेनिक सबस्टेंस की बात करता हूं बेटा, ठीक है, एक क्वेश्चन तो ये बनता है परसेंटेज के ऊपर कि ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सबस्टेंस होते हैं, उनकी परसेंटेज में क्या डिफरेंस होता है, एक क्वेश्चन बनता है। तो ध्यान रखना लगभग 30 से 40% के आसपास, 30 से 40% ऑर्गेनिक सबस्टेंस होते हैं, रिमेनिंग इनऑर्गेनिक सबस्टेंस होते हैं, ठीक है। तो ऑर्गेनिक की अगर बात करेंगे तो लगभग आप बोल सकते हो 30 to 40% के आसपास, ठीक है। और इनऑर्गेनिक सबस्टेंस की बात करेंगे तो क्या बोलोगे आप? अप्रोक्सीमेटली 60 to 70% के आसपास इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन आ सकता है, परसेंटेज पूछी जा सकती है, ठीक है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक की। अच्छा, ऑर्गेनिक में क्या होता है भाई? ऑर्गेनिक में आपको बताया था मैंने भाई, एक तो मैट्रिक्स होता ही है, ठीक है। इसके अलावा भाई ऑर्गेनिक में फाइबर्स भी आ जाते हैं ऑर्गेनिक के अंदर। तो और क्या ऑर्गेनिक के अंदर आ जाता है? ऑर्गेनिक की बात करते हैं तो उसमें एक प्रोटीन होती है, ओसिन प्रोटीन। कभी डॉग को देखा है, कुत्ते को हड्डी का दीवाना होता है, पागल होता है, ठीक है। अगर हड्डी उसके माउथ में लगी हो ना, आप जबड़े से खींचना चाहो तो हड्डी नहीं ले सकते, हड्डी लोगे तो आप छोड़ेगा नहीं आपको। क्यों? क्योंकि उस, आपने सोचा कभी उस सूखी हड्डी में उसको क्या मिल रहा है, क्यों उसका पागलपन दीवाना है उस हड्डी का? क्योंकि उसमें एक प्रोटीन होती है, ओसिन प्रोटीन, उसका एरोमा, समझ रहे हो ना मेरी बात, उसका टेस्ट, उसकी वजह से वो उस हड्डी का दीवाना होता है, उस, समझ रहे हो, ओसिन प्रोटीन का। समझ पा रहे हो मेरी बात? तो ऑर्गेनिक सब्सटेंस की अगर मैं बात करता हूं तो ऑर्गेनिक सब्सटेंस में आपको मेनली क्या क्या देखने को मिलेगा इसके अंदर? भाई मैट्रिक्स भी ऑर्गेनिक में ही आता है। ओसिन प्रोटीन, ये क्वेश्चन आता है, ओसिन प्रोटीन ये भी ऑर्गेनिक का ही पार्ट है, ठीक है। फाइबर्स भी ऑर्गेनिक के अंदर ही आएंगे, फाइबर्स भी ऑर्गेनिक के अंदर ही आएंगे, ध्यान रखना, फाइबर्स एटसेट्रा, ये सब ऑर्गेनिक के पार्ट है। बस क्वेश्चन ध्यान रखना है, इस प्रोटीन के ऊपर आएगा, परसेंटेज पर ध्यान रखना है। अब बात करते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। भाई कौन कौन से इनऑर्गेनिक सब्सटेंस देखने को मिलते हैं? हाँ, इतना हम जानते हैं कैल्शियम कार्बोनेट नॉर्मल हम जानते हैं हड्डियों में होता है, ठीक है। हमें लगता भी है कैल्शियम कार्बोनेट बहुत ज्यादा अमाउंट में होता है बोन्स के अंदर ना, कैल्शियम कार्बोनेट ओनली 10% होता है, समझ रहे हो ना मेरी बात। कैल्शियम कार्बोनेट तो ओनली 10% होता है, इसमें सबसे ज्यादा मैक्सिमम अमाउंट जो होता है ना वो 85% कैल्शियम फॉस्फेट का होता है, ठीक है। तो इसमें अगर मैं कंपोजिशन की बात करूं, समझना, calcium carbonate, calcium phosphate, calcium carbonate only और ओनली 10% होता है। हाँ, कैल्शियम फॉस्फेट अप्रोक्सीमेटली 85% के आसपास होता है, समझ रहे हो। अब बचा कितना परसेंट? 5% बचा। तो 5% में सब कुछ आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आ जाएगा, आइंस आ जाएंगे, समझ रहे हो, और भी जो कुछ सब कुछ मिलाकर के 5%, ठीक है। तो 5% में आप बोल सकते हो calcium hydroxide, calcium हाइड्रोक्साइड, आप बोल सकते हो आइंस एटसेट्रा, ETC लिख देता हूं मैं, एटसेट्रा, ये सब कुछ 5% में आ जाएगा। तो एक कंपोजिशन पर क्वेश्चन बनता है, इसलिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। अगर हम कंपोजिशन की बात करते हैं मैट्रिक्स, तो मैट्रिक्स में ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक डिवाइड कर सकते हो। मैट्रिक्स का एक ऑर्गेनिक वाला पार्ट होता है, वो तो आप जानते ही हो, ठीक है, मैट्रिक्स का ऑर्गेनिक वाला पार्ट। इसके अलावा ओसिन प्रोटीन मैट्रिक्स का ही पार्ट है, फाइबर्स मैट्रिक्स का ही पार्ट है, ठीक है। इन्होंने सब स्टेट्स में इस पर क्वेश्चन आएगा। कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम फॉस्फेट, तो कैल्शियम कार्बोनेट लगता है में ज्यादा होता है पर ओनली 10%, कैल्शियम फॉस्फेट 85% होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आइंस, ठीक है, हाँ, इसके अलावा फ्लोराइड, ठीक है, इसके अलावा और भी जो चीजें होती हैं सब 5% के अंदर आएंगी, ठीक है। अब बात करते हैं हम सेल्स की। तो कार्टिलेज के अंदर मैंने आपको एक टर्म यूज किया था, ठीक है, कि कॉन्ड्रोसाइट, कॉन्ड्रोब्लास्ट, कॉन्ड्रोक्लास्ट, सेम यहां पर भी टर्म यूज करोगे, बस कॉन्ड्रो की जगह आप ऑस्टियो टर्म यूज करोगे, ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोब्लास्ट, ऑस्टियोक्लास्ट, बस वही सब चीजें, ठीक है। तो अगर मैं सेल्स को डिवाइड करूं यहां पर, तो आप 3 पार्ट में इनको डिवाइड कर सकते हो। क्या क्या देखो, बस इतने में आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा समराइज कर रहा हूं, एक तरीके से आपके शॉर्ट नोट्स मैं ही बना दे रहा हूं, ठीक है। जैसे ऑस्टियो, पहले ऑस्टियोब्लास्ट की बात कर लेते हैं। ऑस्टियोब्लास्ट, भाई वहां पर कॉन्ड्रोब्लास्ट थे, यहां ऑस्टियोब्लास्ट है, वो भी मैच्योर थे, ये भी मैच्योर है, ठीक है। ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोसाइट्स, वहां कॉन्ड्रोसाइट्स थे, यहां ऑस्टियोसाइट्स हैं, ठीक है। ये मैच्योर थे, मैच्योर थे, वहां पर भी सेम वही चीज थी। एक बताया था मैंने ऑस्टियोक्लास्ट, ऑस्टियोक्लास्ट, ऑस्टियोक्लास्ट की अगर बात की जाती है ना, तो उसको बोलते हैं बोन ईटिंग सेल, हड्डियों को खाने वाले सेल। जैसे वहां कॉन्ड्रोक्लास्ट थे जो कार्टिलेज को खाने का काम कर रहे थे, यानी जब बेबी यूट्रस में होता है, यानी भ्रूणी अवस्था जो होती है तो बहुत फ्लेक्सिबल होती है, क्योंकि बॉडी के अंदर मैक्सिमम कार्टिलेज होते हैं। पर जब जन्म होता है ना उसका, तो मैंने बताया था सारे के सारे cartilage, mostly cartilage, specially hyaline cartilage replace होते हैं बोन से, ठीक है। तो वहां पर कौन होते हैं? कॉन्ड्रोक्लास्ट। कॉन्ड्रोक्लास्ट कार्टिलेज को खाना चालू कर देते हैं, वहां कैविटीज जनरेट होते हैं, उन कैविटी के अंदर ऑस्टियोब्लास्ट जाकर के बैठ जाते हैं और धीरे धीरे उन कार्टिलेज को बोन में कन्वर्ट करना चालू कर देते हैं। इस तरीके से जब बर्थ के बाद जो हमारी मैक्सिमम कार्टिलेज होती है वो बोन से धीरे धीरे रिप्लेस हो जाती है। क्लियर है बिल्कुल। अब आप कहोगे सर यहां पर ऑस्टियोक्लास्ट का काम क्या है? ये भी फैगोसिटिक सेल्स हैं। जैसे जैसे जब आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी होगी तो ये सेल एक्टिवेट होंगे, ये सेल एक्टिवेट होंगे। मैंने आपको हार्मोनल मैकेनिज्म में अगर पहले पढ़ रखे हो तो, नहीं तो मैं आगे बताने वाला हूं, ठीक है, आगे पूरा मैकेनिज्म बताऊंगा क्यों ओल्ड एज यानी आफ्टर मेनोपॉज फीमेल के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस मोर कॉमन होती है, आखिर कारण क्या है इसका, ठीक है, पूरा हार्मोन में मैकेनिज्म बताने वाला हूं इसका, ठीक है। अक्सर कर जो लोगों को ऑस्टियोपोरोसिस हो जाती है या बॉडी के अंदर कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है, तो कैल्शियम आता कहां से है? यही ऑस्टियोक्लास्ट बोन के ऊपर टूटते हैं और बोन को खाना चालू कर देते हैं, और बोन को जब ब्रेक करेंगे तो धीरे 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 कैल्शियम का लेवल बढ़ना चालू हो जाएगा। इसको बोलते हैं, समझना, एक होता है एब्जॉर्प्शन, एक होता है एडजॉर्प्शन, एक होता है रिजॉर्प्शन। इसको रिजॉर्प्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? रिजॉर्प्शन। मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? यस या नो? समझ पा रहे हो? मतलब रिजॉर्प्शन का मतलब होता है बेटा ब्रेक डाउन, ब्रेक डाउन। क्लियर है बिल्कुल? तो मैं लिख देता हूं ये वाली बात। तो ऑस्टियोब्लास्ट इमैच्योर होते हैं, ठीक है, डिवाइडिंग सेल होते हैं, डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, जबकि ऑस्टियोसाइट मैच्योर होते हैं, नॉन डिवाइडिंग सेल, ठीक है। अच्छा, ऑस्टियोक्लास्ट की अगर बात करते हैं, ऑस्टियोक्लास्ट यानी मैक्रोफेज होते हैं। ये कौन होते हैं? मैक्रोफेज, मैक्रोफेज। तो तीन बातें बता दी मैंने, कौन मैक्रोफेज है, कौन इमैच्योर है और कौन मैच्योर है। ये तीनों मैं सेम, ये टर्म मैंने वहां पर भी यूज किए थे, ठीक है, सेम टर्म मैंने वहां पर भी यूज किए थे, ठीक है, सेम वहां पर भी मैंने बताया था कार्टिलेज के मैट्रिक्स की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल कॉन्ड्रोक्लास्ट थे, ऐसे ही यहां पर भी बोन के मैट्रिक्स या बोन की ग्रोथ, ठीक है, इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होते हैं यहां पर? ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोसाइट, ठीक है। तो आप कह सकते हो बोथ रिस्पॉन्सिबल फॉर बोन की ग्रोथ के लिए दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। अब बात आती है सर इसका क्या काम है macrophage? It is responsible for resorption. ये क्या करते हैं? रिजॉर्प्शन करते हैं। ये एनसीईआरटी टर्म यूज किया, टर्म मत भूल जाना, रिजॉर्प्शन, ये टर्म एनसीईआरटी ने यूज किया है, रिजॉर्प्शन। रिजॉर्प्शन का मतलब होता है ब्रेकडाउन ऑफ बोन, ठीक है, और बोन को ब्रेक करके ये ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन करते हैं। रिजॉर्प्शन का मतलब होता है ब्रेकडाउन। पर्पस क्या है? For maintain blood calcium level, maintain blood calcium level. तो ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन करने का काम करते हैं कौन? ऑस्टियोक्लास्ट, जो मैक्रोफेज है बेटा, फैगोसिटिक सेल्स हैं, बोन को खाने वाले सेल्स हैं, जो बोन का ब्रेकडाउन करके ब्लड कैल्शियम लेवल को राइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। समझ में आ गया होगा। तो सेम वही सब चीजें हैं, बस यहां कुछ कंपोजिशन का खेल है, वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो एनसीईआरटी में कंपोजिशन दे रखी है, मैंने समझा दी है। इसके अलावा जो एनसीईआरटी है वो आपको क्या बताती है? इसके अलावा एनसीईआरटी बोलती है अगर आप बोन को कट करोगे, अगर आप बोन को कट करोगे, स्पेशली कॉम्पैक्ट बोन की बात चल रही है, structure of compact bone, structure of compact bone, compact bone, compact bone का स्ट्रक्चर क्या है? अगर आप कॉम्पैक्ट बोन का मतलब है, समझा देता हूं मैं, अगर आप बोन के स्ट्रक्चर को ऐसे देखोगे बोन का, ठीक है, तो ये जो पार्ट होता है ना हेड ऑफ बोन, इसको हेड ऑफ बोन बोलते हैं। ये हेड है, ये बोन का हेड है, ठीक है। ये स्पॉन्जी बोन होती है, स्पॉन्जी बोन समझाता हूं मैं, ये भी स्पॉन्जी बोन है, स्पॉन्जी बोन। जबकि आप मिडल वाले पार्ट की बात करो, मिडल वाले स्ट्रक्चर की बात करते हो, इस मिडल वाले स्ट्रक्चर की, इसको बोलते हैं कॉम्पैक्ट बोन, कॉम्पैक्ट बोन। भाई इस वाले पार्ट को आप कॉम्पैक्ट बोल रहे हो, हेड को आप स्पॉन्जी बोल रहे हो, समझ रहे हो क्यों बोल रहे हो स्पॉन्जी और कॉम्पैक्ट, ठीक है। आपने हेड को स्पॉन्जी बोला और मिडल वाले पार्ट को कॉम्पैक्ट बोला, क्या डिफरेंस है स्पॉन्जी उसके अंदर, समझने की कोशिश करना। अगर मैं सेंटर वाले पार्ट की बात करता हूं, यहां पर ये सेंटर वाला पार्ट, यहां पर एक कैनाल होती है, इसमें एक लिक्विड भरा होता है, येलो बोन मैरो, यहां भरा होता है येलो बोन मैरो, ये एकदम टाइट वाला पार्ट है, ठीक है। और यहां पर दो प्लेट होती है कार्टिलेज, हाइलिन कार्टिलेज से मिलकर बनी हुई प्लेट्स, जो बोन की ग्रोथ कराती है, एपीफाइसिस, ये बोन की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये कार्टिलेज होती है। जिस दिन ये कार्टिलेज बोन में कन्वर्ट हो जाती है उसके बाद बोन की ग्रोथ नहीं होती। बोन का ये वाला पार्ट होता है ना, सॉफ्ट वाला पार्ट, बहुत हार्ड होता है, बहुत हार्ड।
समझ रहे हो? कभी भी इसको आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता। पर ये हेड होते हैं ना, ये स्पॉन्जी होते हैं, हॉलो होते हैं, ठीक है। इनके बीच में कैविटीज होती हैं, उसमें भरा होता है रेड बोन मैरो। यहां कौन सा बोन मैरो भरा हुआ है? इन सब में रेड बोन मैरो भरा हुआ है। यहां पर रेड बोन मैरो भरा हुआ है, इसके अंदर रेड बोन मैरो भरा हुआ है, इनके अंदर रेड बोन मैरो, ये सब रेड बोन मैरो भरा हुआ है इसके अंदर, रेड बोन मैरो। समझना मेरी बात, ये सब क्या भरा हुआ है इसके अंदर? रेड बोन मैरो भरा हुआ है, ऐसे भरा हुआ होता है। ऐसे यहां पर भी क्या भरा हुआ है इनके अंदर? रेड बोन मैरो भरा हुआ है। रेड बोन मैरो यहां दिख रहा होगा आपको। आप जानते हो बोन के हेड में रेड बोन मैरो होता है, बोन के हेड में रेड बोन मैरो होता है, यहां पर सब जगह रेड बोन मैरो। इस रेड बोन मैरो में कुछ स्टेम सेल्स होते हैं जो डिफरेंट टाइप के ब्लड सेल का फॉर्मेशन करते हैं। रेड बोन मैरो भरा हुआ है इनके अंदर, ठीक है। इस रेड बोन मैरो में ही स्टेम सेल्स होते हैं जो ऑल ब्लड सेल का फॉर्मेशन करने में कैपेबल हैं। यहां इसके अंदर प्रेजेंट होंगे, इसमें प्रेजेंट होंगे stem cells, stem cells, stem cells. यही स्टेम सेल्स क्या काम करते हैं? डिफरेंट टाइप के ब्लड सेल का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो ये समझ में आया, कॉम्पैक्ट बोन सेंटर वाला पार्ट है, एकदम सॉलिड होते हैं, सॉलिड होते हैं, एकदम हार्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं, समझ रहे हो? तो इसी का मैंने यहां से कट करके, यहां से कट करके मैं एक पीस दिखा रहा हूं आपको, मतलब जो एनसीईआरटी ने बोला है। तो एनसीईआरटी ने कॉम्पैक्ट बोन का स्ट्रक्चर दिखाने की कोशिश की है। एनसीईआरटी बोलती है अगर आप कॉम्पैक्ट बोन को कट करके देखोगे तो सेंटर में आपको कुछ कैनाल्स देखने को मिलेंगे, ये कैनाल्स। ऐसी सेंटर में यहां भी बोन होगी, यहां भी कैनाल्स होंगे, ये कैनाल्स हैं, यहां पर भी कैनाल्स होंगे, यहां पर भी कैनाल्स हैं, यहां पर भी कैनाल्स हैं, ये सब कैनाल्स हैं सेंटर के अंदर। और ये कैनाल्स आपस में इंटरकनेक्टेड भी होते हैं, ये सारे कैनाल्स आपस में जुड़े हुए होते हैं, समझ रहे हो? तो इन कैनाल्स को हम क्या बोलते हैं, सेंटर में दिख रहे हैं आपको, इनको बोलते हैं हम हैवर्शियन कैनाल्स, हैवर्शियन कैनाल्स। और इनको जो कैनाल कनेक्ट कर रहे हैं इनको क्या टर्म यूज करते हैं, इनको बोलते हैं वॉल्क्समैन कैनाल, समझना मेरी बात, ठीक है। और यहां पर पहले देखिए, सबसे पहले लिखते हैं इसको हैवर्शियन कैनाल, ठीक है, हैवर्शियन कैनाल, ठीक है। और ये जो इनको आपस में इंटरकनेक्ट कर रहे हैं वॉल्क्समैन कैनाल, समझ रहे हो? ये हॉरिजॉन्टल कैनाल्स होते हैं, ये लॉन्गिट्यूडनल कैनाल्स होते हैं, ऐसे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अब नेचर ने इन कैनाल्स को क्यों बनाया? मानो ये एक बोन है, बोन में से लॉन्गिट्यूडनल कैनाल्स हैं, लॉन्गिट्यूडनल कैनाल्स हैं, क्योंकि बोन बहुत कॉम्पैक्ट है, बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट है, अंदर से डेंस है, ठीक है। तो वहां पर मैंने बताया था लैक्यूने, छोटी छोटी कैविटी थी लैक्यूने, जिनके अंदर कॉन्ड्रोसाइट्स थे, एक भी थी और ग्रुप में थी। तो यहां पर भी ऐसी कैविटीज देखने को मिलेंगे आपको, यहां पर भी ऐसे ही कैविटीज बने हुए हैं। यहां पर बहुत अच्छे से नहीं दिखाया, पर यहां पर भी कैविटीज होते हैं, इनको भी हम लैक्यूने बोलते हैं। इन कैविटी को भी क्या बोलते हैं? Lacunae. But each lacuna contain single osteocyte, जबकि वहां पर मैंने बताया था सिंगल भी होती है और ग्रुप में भी होती है, ठीक है। ईच कंटेन सिंगल ऑस्टियोसाइट, जबकि कार्टिलेज के केस में मैंने क्या बताया था, वहां सिंगल भी होते हैं और ग्रुप में भी होते हैं, सिंगल भी होते हैं और ग्रुप में भी होते हैं, याद आया? कार्टिलेज के केस में मैंने बताया था वहां ग्रुप में देखने को मिलेंगे। Each lacuna contain single chondrocyte and group of chondrocyte, but each lacuna contain in case of bone, ठीक है, लैक्यूना, लैक्यूना का मतलब है cavity space, each contain single osteocyte. एक बात क्लियर हो गई, यानी इसके अंदर कौन है? ऑस्टियोसाइट्स है। इसके अंदर कौन होगी? Osteocytes, osteocytes. अच्छा, ये वाली बात क्लियर हो गई, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि इन हैवर्शियन, आप समझना मेरी बात, ये लैक्यूना के अंदर ऑस्टियोसाइट बैठे हैं, बाहर का मीडियम बहुत हार्ड है, अब इनको नरिशमेंट कैसे दिया जाए? न्यूट्रिशन देने के लिए इन सब के बीच में कैनाल बनाई गई, समझ रहे हो, एक लॉन्गिट्यूडनल कैनाल, इसको हैवर्शियन कैनाल बोलते हैं। इस कैनाल में क्या क्या होता है? इस कैनाल के अंदर एक आर्टरी होती है, इसके अंदर एक वेन होती है, इसमें एक लिम्फ वेसल्स होती हैं, इसमें नर्व होती हैं, एटसेट्रा। यानी इन सबके मिलने से ये जो एक सेल को रिक्वायर्ड है वो सब कुछ इस कैनाल में है। अब इन कैनाल को आपस में इंटरकनेक्ट कर रहे हैं कैसे? हॉरिजॉन्टल कैनाल, इनको वॉल्क्समैन कैनाल बोलते हैं, जो इनके आपस में कम्युनिकेशन कराते हैं। और ये जो कैनाल्स दिख रहे हैं ना आपको, Haversian और Volkmann canal, only present in mammalian bone, ध्यान रखना है, only present in mammalian bone. तो ये मैमल्स का फीचर है भाई, हैवर्शियन कैनाल्स और वॉल्क्समैन कैनाल किसका फीचर है? ये मैमल्स का फीचर है, हर किसी बोन में देखने को नहीं मिलते। अच्छा सर, इन कैनाल्स के अराउंड जो रिंग्स दिख रहे हैं, इन रिंग्स को क्या बोलते हैं? इनको लैमिले बोलते हैं, लैमिले।
लैमेले, जो किससे मिलकर बने होते हैं? Collagen fibre. तो यहां पर जो रिंग्स दिख रहे हैं ना आपको, रिंग्स, रिंग्स, तो कैनाल्स के अराउंड रिंग्स होते हैं और बीच में छोटे छोटे लैक्यूने होते हैं। इन लैक्यूने के अंदर ऑस्टियोसाइट होते हैं, ठीक है। तो पूरा का पूरा जो मैट्रिक्स होता है वो रिंग्स की फॉर्म में होता है। यहां पर जो मैट्रिक्स है वो रिंग्स की फॉर्म में है। इन रिंग्स को हम क्या बोलते हैं? लैमिले, जो कोलेजन फाइबर के मिलने से बनते हैं। तो कॉम्पैक्ट बोन को कट करके देखोगे ना तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा कॉम्पैक्ट बोन के अंदर, ठीक है। स्पॉन्जी बोन तो होलो होते हैं अंदर से, समझ रहे हो ना, स्पॉन्जी बोन तो होलो होते हैं। तो एक बार समझ में आ गई बेटा। सबसे पहले मैंने बोन के बारे में बताया, बोन हार्ड होते हैं, नॉन प्लायबल होते हैं, अगर कंप्रेस करोगे तो टूट जाएंगे, पहली बात। कंपोजिशन मैट्रिक्स, फाइबर और सेल्स। मैट्रिक्स में ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक होंगे 30 to 40%, 60 to 70%, ये कंपोजिशन ध्यान रखनी है, इसमें क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कोलेजन फाइबर, ठीक है, वहां पर इलास्टिन कोलेजन दोनों टाइप के थे, पर यहां पर कोलेजन फाइबर होते हैं। सेल्स वही 3 टाइप के, ठीक है, वहां कॉन्ड्रो था, यहां ऑस्टियो हो गया। वहां पर भी दोनों बोन कार्टिलेज की ग्रोथ में पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो ये भी बोन की ग्रोथ में पार्टिसिपेट करते हैं, समझ रहे हो, इसके मैट्रिक्स को मेंटेन करते हैं। जबकि ऑस्टियोक्लास्ट की बात करते हैं, मैक्रोफेज हैं, it is responsible for resorption of bone, या कह सकते हो ब्रेकडाउन ऑफ बोन, यानी इससे क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं ब्लड कैल्शियम लेवल। ये समझ में आया नहीं आया? अगर बोन को कट करके देखोगे उसके बीच वाले पार्ट से तो स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखेगा, समझ रहे हो, स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखेगा। और अगर मैं इस बोन के पूरी बोन की बात कर रहा हूं, लॉन्ग बोन की, तो हेड की बात करेंगे, इसको हम स्पॉन्जी बोन बोलते हैं, सेंटर में सॉलिड होती है, इसको कॉम्पैक्ट बोन बोलते हैं। यहां तक समझ में आया नहीं आया? यहां तक कोई डाउट शाउट है बेटा? समझ रहे हो, कोई डाउट नहीं होगा। अब बोन मैरो की बात कर लो। अगर मैं बोन मैरो की बात करता हूं तो सेंटर में देखो, एक तो ये दिख रहा है ना आपको, इसके हेड पर, जो हेड पर दिख रहा है ये तो रेड बोन मैरो है, ये तो रेड बोन मैरो है, और जो सेंटर में दिख रहा है ये येलो बोन मैरो है, रेड बोन मैरो। सेंटर में क्या होता है? Yellow bone marrow. यानी इनके जो हेड रेड रेड दिख रहे हैं, यहां रेड बोन मैरो दिख रहा है और बोन के सेंटर में येलो बोन मैरो दिख रहा है, ठीक है। अगर कभी आपने हड्डियां खाई हो तो कुछ लोग क्या करते हैं, क्योंकि येलो बोन मैरो का मतलब है it is a fat, ठीक है, फैट, व्हाइट फैट है, ठीक है। येलो बोन मैरो में मैक्सिमम व्हाइट फैट होता है, तो लोग इससे बोन को इस तरीके से झटके से करते हैं तो येलो बोन मैरो निकल भी जाता है, ठीक है। तो सेंटर में येलो बोन मैरो होता है, ठीक है। It is a storage site of white fat, इसमें व्हाइट फैट स्टोर होता है।
ठीक है। जबकि रेड बोन मैरो क्या है? It is a site of, भाई इसमें स्टेम सेल्स होते हैं। क्या होते हैं? Stem cells. ये स्टेम सेल्स दिख रहे होंगे इसके अंदर, इन्हीं से सारे सेल्स बनते हैं, ठीक है। तो रेड बोन मैरो का मेन पर्पस क्या है? Formation of blood cell, formation of blood cells, यानी ऐसे भी कह सकते हो एरेथ्रोपोइसिस, या ब्लड बोल रहे हो तो हीमोपोइसिस बोल सकते हो, हीमोपोइसिस। हीमो मतलब ब्लड, पोइसिस मतलब फॉर्मेशन। ब्लड फॉर्मेशन में या ब्लड के सेल को बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं कौन? रेड बोन मैरो, क्योंकि इनमें स्टेम सेल्स होते हैं। क्लियर है? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब इस वाले पार्ट की बात करते हैं तो इनको भी आप डिवाइड कर सकते हो, इसको आप एपीफाइसिस बोल सकते हो, इसको भी एपीफाइसिस बोल सकते हो। तो बोन के स्पॉन्जी बोन में एपीफाइसिस होते हैं, ठीक है। एपीफाइसिस, एपीफाइसिस, ये वाला पार्ट भी एपीफाइसिस है जो स्पॉन्जी बोन रखता है, एपीफाइसिस। जो सेंटर वाला पार्ट होता है ना, ये सेंटर वाला पार्ट, इसको डायएफाइसिस बोलते हैं, डायएफाइसिस, डायएफाइसिस। अब ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि बोन का जो एपीफाइसिस वाला पार्ट होता है उसमें स्पॉन्जी बोन होती है या कॉम्पैक्ट बोन होती है? स्पॉन्जी बोन होती है। जो डायएफाइसिस वाला पार्ट होता है उसमें कॉम्पैक्ट बोन होती है, ठीक है। अगर मैं कॉम्पैक्ट बोन की बात करता हूं, समझना, अगर हम यहां बात करते हैं कॉम्पैक्ट बोन की, जगह कम है कोई नहीं, अगर मैं कॉम्पैक्ट बोन की बात करता हूं तो कॉम्पैक्ट बोन में Haversian and Volkmann canal present होते हैं। जबकि अगर मैं स्पॉन्जी बोन की बात करता हूं, स्पॉन्जी बोन की बात करता हूं तो यहां पर हैवर्शियन एंड वॉल्क्समैन कैनाल एब्सेंट होते हैं, क्योंकि यहां जरूरत ही नहीं है कैनाल्स की। कैनाल्स की जरूरत कहां होती है? कैनाल्स की जरूरत तो हमेशा कॉम्पैक्ट बोन में होती है। कैनाल्स की जरूरत कहां होगी? कैनाल्स की जरूरत तो कॉम्पैक्ट बोन में होगी, कॉम्पैक्ट बोन में होगी, क्योंकि यहां पर आसपास सॉलिड मटेरियल है, जबकि यहां तो स्पॉन्जी है, दूर दूर सेल्स हैं, ये डायरेक्टली अपना नरिशमेंट ले लेते हैं, इसलिए इनको हैवर्शियन और वॉल्क्समैन कैनाल की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। रेड बोन मेरो हीमोपोइसिस की साइट है, blood formation, formation of blood cell, Formation of blood cells. Blood cells कहां बनते हैं? आप बोलोगे blood cell red bone marrow में बनते हैं। रेड बोन मैरो कहां होता है? स्पॉन्जी बोन के अंदर होता है, ठीक है। स्पॉन्जी बोन का मतलब है it is epiphysis, clear है बिल्कुल। कॉम्पैक्ट बोन का मतलब है डायफाइसिस, इसके अंदर हैवर्सियन वॉल्क्समैन दोनों होंगे या हैवर्सियन और वॉल्क्समैन दोनों ही एब्सेंट होंगे, जरूरत ही नहीं है, स्कैटर्ड फॉर्म में है, क्लियर बिल्कुल। अब यहां जो प्लेट्स दिख रहे हैं, ये प्लेट्स दिख रहे हैं, ये दिख रहे हैं ना प्लेट्स, इनको ट्रैबेकुले बोलते हैं। ट्रैबेकुले छोटी छोटी प्लेट्स होती हैं स्पॉन्जी बोन के अंदर, उनके बीच में स्पेस होता है, उस स्पेस के अंदर रेड बोन मैरो फिल होता है। आई बेटा नहीं आई? ठीक है, बहुत बेसिक तरीके से बता रहा हूं बोन को किस किस तरीके से। बोन के स्ट्रक्चर को जो एनसीईआरटी में दे रखा है वो कॉम्पैक्ट बोन का स्ट्रक्चर है, यहां से कट किया हुआ स्ट्रक्चर है। सेंटर में येलो बोन मैरो होता है, ठीक है। येलो बोन मैरो की अगर बात की जाए तो yellow bone marrow it is a site of white fat storage. जबकि रेड बोन मैरो की बात की जाए जिसमें स्टेम सेल्स होते हैं, ये हीमोपोइसिस की साइट है, ब्लड फॉर्मेशन की साइट है, जिसके अंदर ब्लड के सारे सेल बनते हैं, वो रेड बोन मैरो है, ठीक है। जहां कॉम्पैक्ट बोन है वहां पर आपको मैं दिखा भी देता हूं छोटा सा बना करके, ये कॉम्पैक्ट बोन है, यहां कॉम्पैक्ट बोन के अंदर क्या होंगे, ये हैवर्सियन कैनाल है, यहां आपको रिंग्स देखने को मिलने वाले, रिंग्स रिंग्स देखने को मिलेंगे, रिंग्स रिंग्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि सॉलिड स्ट्रक्चर है यहां पर, इसको तोड़ा नहीं जा सकता आसानी से, इसको तोड़ा नहीं जा सकता, समझ रहे हो ना, इसको तोड़ा नहीं जा सकता, इसको तोड़ा नहीं जा सकता, ये कॉम्पैक्ट बोन है, कॉम्पैक्ट बोन है, क्लियर है बिल्कुल। तो कॉम्पैक्ट बोन जहां पर आपको ये सिस्टम देखने को मिलता है, हैवर्सियन सिस्टम जो मैंने बताया आपको, स्पॉन्जी बोन जिसके अंदर ये हैवर्सियन सिस्टम देखने को नहीं मिलता। तो ये हो गई बेटा बात स्ट्रक्चर ऑफ बोन। एनसीईआरटी से थोड़ा सा आप कराया है मैंने, क्वेश्चन आते हैं इसलिए, नहीं तो एनसीईआरटी यहां पर खत्म हो जाती है। क्लियर है बिल्कुल। चलो अब यहां जो प्लेट दिखाई थी ना, ये काइटिन की प्लेट है, इसके कंटिन्यू उसके अंदर ऑसिफिकेशन होता रहता है और बोन की लेंथ बढ़ती रहती है। जिस दिन ये कार्टिलेज की प्लेट, इसको एपिफाइसियल प्लेट बोलते हैं, इसका ऑसिफिकेशन कंप्लीटली हो जाएगा, ये बोन में कन्वर्ट हो जाएगी, उस दिन आपकी शरीर की ग्रोथ होना रुक जाती है। तो एक्चुअल में ये एपिफाइसियल प्लेट बोन की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, बाई डायरेक्शन में बोन की ग्रोथ होती है, बाई डायरेक्शन में। समझ में आई या नहीं आई? आ गई होगी, ठीक है। अब आ जाओ muscular tissue की बात करते हैं, तो एनसीईआरटी में तीन ही मसल्स दे रखे हैं, क्लियर है बिल्कुल। स्केलेटल, स्केलेटल, और स्केलेटल मसल्स की अगर देखोगे ना तो यहां पर आपको लाइट एंड डार्क बैंड देखने को मिल रहे हैं, समझ रहे हो ना, तो इसको आप स्ट्राइटेड मसल्स भी बोल सकते हो, ठीक है, स्ट्राइटेड मसल्स, ठीक है। और ट्रांसवर्स बैंड देखने को मिल रहे हैं, स्ट्राइप्ड भी बोल सकते हो, स्ट्राइप्ड भी बोल सकते हो, ठीक है, ठीक है। जबकि अगर मैं बात करता हूं कार्डियक मसल्स की, इनको कार्डियक मसल्स बोलते हैं, कार्डियक मसल्स की बात करता हूं तो ध्यान रखना ये भी स्ट्राइटेड है, स्ट्राइटेड है। स्ट्राइटेड मतलब समझते हो, जिनमें आपको लाइट एंड डार्क बैंड देखने को मिल रहे हैं, जिनमें आपको लाइट एंड डार्क बैंड देखने को मिल रहे हैं, और लाइट एंड डार्क बैंड भी ट्रांसवर्स बैंड है, और ट्रांसवर्स बैंड के वजह से इनको स्ट्राइप्ड भी बोल सकते हो, स्ट्राइप्ड भी बोल सकते हो। क्लियर है बिल्कुल। तो स्केलेटल मसल्स हो गए स्ट्राइटेड, स्ट्राइप्ड, कार्डियक मसल्स हो गए स्ट्राइटेड, स्ट्राइप्ड, क्लियर है बिल्कुल। और सेंटर में देखने को मिल रहे हैं आपको स्मूथ मसल्स, स्मूथ मसल्स ये अनस्ट्राइप्ड होते हैं, अनस्ट्राइटेड, क्योंकि यहां पर लाइट एंड डार्क बैंड देखने को नहीं मिलते। तो हमारी बॉडी में थ्री टाइप के मसल्स हैं बेटा, स्मूथ मसल्स, स्केलेटल मसल्स और कार्डियक मसल्स। समझ पा रहे हो मेरी बात? स्मूथ मसल्स, स्केलेटल मसल्स और कार्डियक मसल्स, ठीक है। अगर मैं स्केलेटल और कार्डियक मसल्स की बात करता हूं तो यहां पर लाइट एंड डार्क बैंड देखने को मिल रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर, ठीक है, लाइट एंड डार्क बैंड देखने को मिल रहे हैं क्योंकि यहां पर इनका जो अरेंजमेंट है प्रोटीन का वो ट्रांसवर्स अरेंजमेंट है, इसलिए स्केलेटल मसल्स को स्ट्राइटेड या स्ट्राइड भी बोलते हैं, इनको भी स्ट्राइटेड या स्ट्राइप्ड बोलते हैं। ये अनस्ट्राइटेड या अनस्ट्राइप्ड मसल्स हैं। क्लियर है बिल्कुल। चलो अब ध्यान से देखोगे इनका स्ट्रक्चर कैसा है, सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल है, ठीक है। न्यूक्लियस कैसा होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है, सिलेंड्रिकल है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है, दूसरी बात, ठीक है। तीसरी बात अनब्रांच है, अनब्रांच, वॉलेंट्री है, इनवॉलेंट्री आपके कंट्रोल में होते हैं, वॉलेंट्री हैं, वॉलेंट्री हैं, आपके कंट्रोल में होते हैं, ठीक है। Light and dark band present होते हैं, तभी तो इनको स्ट्राइप्ड या स्ट्राइटेड मसल्स बोलते हैं। मेरी बात समझ पा रहे हो? जबकि स्मूथ की अगर बात की जाए, स्मूथ मसल्स की अगर बात की जाए तो स्पिंडल शेप होते हैं, ये यूनी न्यूक्लिएटेड होते हैं, यूनी अनब्रांच हैं, ये भी अनब्रांच्ड हैं। यहां ब्रांचिंग पैटर्न देखने को नहीं मिल रहे आपको, ठीक है। आप समझ रहे हो, टेपर एंड्स होते हैं, इनके एंड एंड दबे हुए टेपर्स एंड होते हैं, देखो दिख रहा है tapers end, tapers end, tapers end, ठीक है। स्मूथ मसल्स फाइबर अनब्रांच्ड होते हैं, हाँ, वॉलेंट्री एंड वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री होते हैं, आपके कंट्रोल में नहीं होते हैं। लाइट एंड डार्क बैंड यहां नहीं होते, तभी तो अनस्ट्राइप्ड मसल्स हैं। जबकि यहां देखो, यहां खास बात क्या देखने को मिल रही है, ठीक है, ये भी सिलिंड्रिकल हैं, सिलिंड्रिकल ही हैं, पर यूनी न्यूक्लिएटेड होते हैं ये, यूनी। आपको लग रहा होगा मल्टी न्यूक्लिएटेड है, बट एक्चुअल में ये यहां से ये मसल्स है, एक सिंगल मसल्स ये है यूनी न्यूक्लिएटेड, ये समझ रहे हो ना, ये एक सिंगल मसल्स है यूनी न्यूक्लिएटेड, ठीक है। तो ये कैसे होते हैं, यूनी न्यूक्लिएटेड, ब्रांच्ड होते हैं, लेकिन ब्रांच हमारे कंट्रोल में नहीं होते, इनवॉलेंट्री होते हैं। वॉलेंट्री के अंदर सिर्फ एक ही आएंगे ये वाले, तो ये भी इनवॉलेंट्री हैं, ये भी इनवॉलेंट्री हैं, ठीक है। लाइट एंड डार्क बैंड की अगर बात की जाए तो यहां light and dark band present होते हैं, तभी तो इनको स्ट्राइटेड या स्ट्राइप्ड बोलते हैं। क्लियर बिल्कुल। तो यहां तक की बात समझ में आई बेटा, इन सारी मसल्स के अंदर कौन कैसी है। अब यहां एक खास बात क्या है, यहां पर आपको ऑब्लिक ब्रिज देखने को मिल रहे हैं, जो दो मसल्स को आपस में इंटरकनेक्ट करते हैं, इनको ऑब्लिक ब्रिज बोलते हैं। और कहीं पर भी ऑब्लिक ब्रिज देखने को नहीं मिलते, यहां पर ऑब्लिक ब्रिज देखने को मिलते हैं, ठीक है। यहां पर आपको जंक्शन देखने को मिलते हैं, जंक्शन, जंक्शन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर गैप जंक्शन, गैप जंक्शन प्रेजेंट होते हैं, समझ रहे हो। गैप जंक्शन यहां देखने को मिल रहे हैं और इनके बीच में होती है इंटरकैलेटेड डिस्क। अगर मैं दिखाऊं डायग्रामेटिकली पूरा प्रॉपर उसको डायग्राम से दिखाऊं, क्योंकि बहुत सारा कंफ्यूजन है बच्चों को इसके केस में। अगर मैं डायग्रामेटिकली दिखाऊं तो समझने की कोशिश करना, समझाता ही हूं। एक कार्डियक मसल्स, दूसरी कार्डियक मसल्स, और दोनों कार्डियक मसल्स, समझना मेरी बात, दोनों कार्डियक मसल्स के बीच में ये लगे हुए हैं इंटरकैलेटेड डिस्क, और इंटरकैलेटेड डिस्क जो लगी हुई है ना, यहां लगे हुए होते हैं बीच में गैप जंक्शन। ऐसा स्ट्रक्चर होता है यहां पर। ये हर जगह नहीं होता, ओनली कार्डियक मसल्स के केस में देखने को मिलता है। ऐसा स्ट्रक्चर आपको कहां देखने को मिलेगा? कार्डियक मसल्स के केस में, ठीक है। समझ पा रहे हो मेरी बात अच्छे से? इसका अपना न्यूक्लियस है, इसका अपना न्यूक्लियस है, यहां से आइंस का ट्रांसपोर्ट आसानी से हो जाता है, ठीक है। तो दो चीजें ध्यान रखनी है आपको। ये जो दिख रहे हैं ना, ये इंटरकैलेटेड डिस्क है। इंटरकैलेटेड डिस्क यानी एक ऐसी डिस्क जो गैप जंक्शन को धारण करती है, इंटरकैलेटेड डिस्क, और इस पर क्या लगे हुए हैं? Gap junction. इससे क्लियर होगा, कार्डियक मसल्स जो होते हैं ना, ठीक है, इनके अंदर ही ऑब्लिक ब्रिज देखने को मिल रहे हैं, इनके अंदर ही आपको इंटरकैलेटेड डिस्क देखने को मिल रही है, और इंटरकैलेटेड डिस्क एक प्रोटीन होती है जिसमें लगे होते हैं बीच में दूसरे प्रोटीन जिनको बोलते हैं गैप जंक्शन, जो दो सेल के बीच में आइंस के ट्रांसपोर्ट के लिए, स्पेशली सोडियम आयन के ट्रांसपोर्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये खास बात सिर्फ कार्डियक मसल्स में देखने को मिलती है और किसी मसल्स में ये खास बात देखने को नहीं मिलती, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब nervous tissue की बात की जाए तो nervous tissue को मैंने यहां कंक्लूड कर दिया है। भाई पूरा nervous tissue को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। इसमें न्यूरॉन्स या नर्व सेल होते हैं और ग्लियल सेल होते हैं, इनको न्यूरोग्लियल सेल बोल सकते हो, जो नर्व सेल या न्यूरॉन की सपोर्टिंग सेल्स होते हैं। क्योंकि नर्व सेल और न्यूरॉन के अंदर डिवीजन करने की कैपेबिलिटी नहीं होती, तो उनका बहुत ध्यान रखना जरूरी होता है, तो सपोर्टिंग सेल उनका प्रॉपर ध्यान रखते हैं, समझना। पर अगर मैं आपसे कहूं कि नर्वस सिस्टम की टोटल यूनिट क्या है, तो आप बोलोगे न्यूरॉन्स या नर्व सेल्स। ये यूनिट ऑफ फंक्शन मैं लिख दिया, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट जो है nervous tissue की, वो न्यूरॉन्स या नर्व सेल्स हैं। बट अगर वॉल्यूम के हिसाब से देखूंगा तो मोर देन 50% जो होता है वो न्यूरोग्लियल सेल होते हैं, सबसे ज्यादा ये होते हैं। फिर भी फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट न्यूरॉन्स या नर्व सेल होते हैं। समझ रहे हो ना मेरी बात? स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट जो है वो न्यूरॉन्स या नर्व सेल होते हैं, ये ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। ये खास बात है, ये ज्यादा होते हुए भी, ठीक है। दूसरी बात मैंने बताई थी, इनका नंबर कितना होता है, 10 to the power 11, वो वॉल्यूम के मोर देन 50% होते हैं। ये स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट है, पर वो स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट नहीं है, ये एक्साइटेबल होते हैं। एक्साइटेबल समझते हो? जैसे किसी सेल को आप टच करो, जैसे मानो सेल को आपने टच किया, टच करने पर यहां पर डीपोलराइजेशन हो गया, इंपल्स, आवेग जनरेट हो गया, फिर वो ट्रेवल करेगा, भाई किसी ने छुआ मुझे पता चला क्योंकि ये सिग्नल सीधा मेरे ब्रेन में गया, ठीक है। तो ऐसे सेल जिनको टच करने पर, स्टिमुलेट करने पर जो डीपोलराइज्ड हो जाते हैं, जिनमें इंपल्स जनरेट होता है, जिसमें आवेग जनरेट होता है, वो नॉर्मल सेल तो नहीं होते, वो एक्साइटेबल सेल होते हैं। जैसे नर्व सेल एक्साइटेबल होते हैं, मसल सेल भी एक्साइटेबल होते हैं, तो ये क्या है, एक्साइटेबल सेल है। पर ग्लियल सेल एक्साइटेबल नहीं होते, ठीक है, एक्साइटेबिलिटी यहां नहीं होती, ठीक है। ये क्या करते हैं ग्लियल सेल, ये न्यूरॉन का ख्याल रखते हैं, समझ रहे हो, उनको रिस्पॉन्सिबल, उनकी बाइंडिंग कराते हैं, ठीक है, उनकी पैकेजिंग करते हैं डिफरेंट डिफरेंट माइलिन शीट की फॉर्म में, उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराते हैं, उनको प्रोटेक्शन देते हैं एटसेट्रा, ठीक है। नर्व सेल्स के लिए एक्साइटेबिलिटी नहीं होती, इनमें सेल डिवीजन होती है। कहते हैं ना इसको ब्रेन ट्यूमर था, पर आप ये भी समझते हो कि न्यूरॉन में डिवीजन तो होती ही नहीं है, सेंट्रियोल नहीं होता, तो ब्रेन ट्यूमर कैसे हो सकता है? ट्यूमर का मतलब होता है अनकंट्रोल्ड ग्रोथ, जबकि न्यूरॉन के अंदर जो लार्जेस्ट सेल है नो डाउट 1 मीटर तक लेंथ होती है, इनमें सेल डिवीजन नहीं होती, तो ये तो ब्रेन ट्यूमर के रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे। तो ब्रेन ट्यूमर जब भी होगा वो ग्लियल सेल में अनकंट्रोल्ड डिवीजन की वजह से होगा, समझ रहे हो, क्योंकि यहां पर सेल डिवीजन प्रेजेंट होती है, it is responsible for brain tumour. तो ये मैंने सारा मेन कंक्लूड कर दिया है, मेन पॉइंट जहां से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी हो सकती है। क्लियर है बिल्कुल। अब यहां न्यूरॉन और नर्व सेल के बारे में डिटेल में नर्वस सिस्टम में पढ़ाने वाले हैं आपको, ठीक है। तो यहां आकर के आपका टिश्यू वाला पार्ट एकदम बढ़िया तरीके से एंड हो जाता है। ओके ओके बेटा, अब कुछ नजर आ रहा होगा, कुछ नजर आ रहा होगा। क्या नजर आ रहा है, क्या नजर आ रहा है? जो हर किसी की किचन में मिलता है। अगर आप टेबल पर खाना खाते हो तो टेबल के नीचे भी होंगे, टेबल में दरारें होती हैं वहां पर भी होते हैं ये, ठीक है। ये सर्वव्यापी हैं, सब जगह होते हैं, बहुत खतरनाक होते हैं, सब जगह होते हैं। इनको कॉकरोच बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको? कॉकरोच। तो अब हम बात करने वाले हैं इन कॉकरोच की। किसकी बात करने वाले हैं? कॉकरोच, ठीक है। हल्के मत ले लेना इनको, दो क्वेश्चन neet में इनसे मिल जाते हैं कॉकरोच से, ठीक है।
तो हल्के में नहीं लेना। इस बार एनसीईआरटी ने कुछ चेंजेस किए हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम अभी वेट करते हैं एनटीए का, एनटीए क्या कराती है, पर अभी आपको करना है। 11th में अभी आप हो, ड्रॉपर वाले बच्चे कर सकते हैं इसको, बस कराएंगे आगे, ठीक है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है वैसे कॉकरोच तो, ठीक है, इस साल भी क्वेश्चन आए थे। कॉकरोच एनसीईआरटी की जो मेन लाइंस हैं वो मैंने निकाल ली हैं, जहां से डायरेक्टली क्वेश्चन मिल जाता है, ठीक है। तो कॉकरोच का साइज पूछा जाता है, ठीक है, तो अगर देखो दो तरीके से पूछा जाएगा, एक कॉकरोच का साइज पूछा जाएगा और कॉकरोच में भी जो आपके सिलेबस में है वो पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना है, अमेरिकन कॉकरोच, तो अमेरिकन कॉकरोच का भी साइज पूछ सकता है। दोनों का एनसीईआरटी में दे रखा है, दोनों पे क्वेश्चन बनते हैं। ये गोल्डन लाइन है, समझ लो, इनको तो याद रखना ही पड़ेगा। जैसे वो अगर कॉकरोच का साइज पूछेगा तो इंचेस में ध्यान रखना है, 1/4 इंच से लेकर के 3 इंच, और सेंटीमीटर में पूछेगा तो 0.6 सेंटीमीटर से लेकर के 7.6 सेंटीमीटर, ये कॉकरोच के साइज की रेंज है। पर अगर आपसे स्पेसिफिकली पूछता है Periplaneta americana, Periplaneta americana, it is a American cockroach, इसके साइज की बात करता है तो थोड़ा पॉज करोगे। और 3453 3453 मिलीमीटर, 34 से लेकर के 53, यानी 1 2 3 4 5, तो 3 4 5 फिर वापस 3 आ जाएगा, ऐसे याद रखना। 34 53 मिलीमीटर ध्यान रखना है आपको। ये पेरीप्लानेटा अमेरिकाना का साइज है, अमेरिकन कॉकरोच पेरीप्लानेटा अमेरिकाना का साइज है 34 से लेकर के 53 मिलीमीटर, समझ रहे हो। इनके अंदर जो विंग्स होते हैं ना, ये मेल में भी होते हैं और फीमेल में भी होते हैं, पर मेल के अंदर विंग्स फीमेल से भी बड़े होते हैं, बियॉन्ड एब्डोमिनल कैविटी, उसके भी आगे तक होते हैं, ठीक है, beyond the tip of abdominal cavity in male, female में नहीं, मेल की बात चल रही है। तो मेन पॉइंट बता दिए मैंने, कॉकरोच का साइज पूछा जाता है, पर बच्चा कंफ्यूज होता है क्योंकि एक नॉर्मल कॉकरोच का साइज पूछेगा तो 1/4 इंचेस से लेकर के 3 इंचेस ध्यान रखना है, सेंटीमीटर में पूछेगा 0.6 से लेकर के 7.6 याद रखना है, क्लियर है बिल्कुल। और अगर पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का साइज पूछेगा तो 3 4 5 3 ऐसे याद रखो, 34 से 53 किसके अंदर होगा, मिलीमीटर में, ठीक है, ये सेंटीमीटर में दे रखा है, ये मिलीमीटर में, ठीक है, तो इंचेस में दे रखा है, सेंटीमीटर में दे रखा है कॉकरोच का, मिलीमीटर में दे रखा है पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना का साइज। चलो ये क्लियर है आपको। अब बेसिक है भाई, ये ओमनी नॉक्टर्नल होते हैं। नॉक्टर्नल का मतलब समझते हो, रात्रिचर, जो रात के टाइम में एक्टिव होते हैं। ओमनीवोर्स होते हैं, सर्वाहारी, सब कुछ खा लेते हैं, सब कुछ, कुछ भी खा लेते हैं, ठीक है।
ये रेजिडेंट होते हैं किसके? ह्यूमन होम्स के, हमारे घरों में देखने को मिल जाते हैं। और कहाँ मिलते हैं ये बेटा? ये गंदी जगहों पर, जितने भी गंदी जगह होती हैं वहां पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। और वेक्टर होते हैं बहुत सारी डिसीज के लिए भी, क्योंकि घरों के अंदर होते हैं तो वेक्टर तो होंगे ही। कहाँ मिलते हैं? डैम प्लेसेस पर, damp places throughout the world, पूरी दुनिया में मिलते हैं डैम प्लेसेस, गंदे नम स्थानों पर, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स हैं, इन पर क्वेश्चन आ जाता है, जनरल पॉइंट्स हैं, जनरल पॉइंट्स याद रखने वाले पॉइंट्स मैंने बताया, साइज पे क्वेश्चन आता है, वो ध्यान रखना है आपको, समझे या नहीं समझे। अब कहानी चालू होगी इसकी धीरे धीरे, ठीक है, कहानी चालू करते हैं। अब बात आती है कॉकरोच। देखो चलो स्ट्रक्चर में पहले बाद में बताता हूँ, पहले इसकी और चीजें बताता हूँ मैं। देखो सबसे पहले इसके एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, ठीक है, बॉडी सेगमेंट। अच्छा एक्सोस्केलेटन में अलग समझा दूं मैं, एक्सोस्केलेटन समझना। अगर हम कॉकरोच के एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, किसकी बात चल रही है? कॉकरोच के एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, तो इसका जो एक्सोस्केलेटन है यानी बाहरी, कह सकते हो स्केलेटन का मतलब बाहरी कंकाल, कवच, ये काइटिनियस प्लेट से मिलकर बना होता है, इसको स्क्लेराइट्स बोलते हैं। पहली लाइन क्वेश्चन ये मिलेगी, ठीक है। काइटिनियस प्लेट से मिलकर बना होता है, इसको स्क्लेराइट्स बोलते हैं, ठीक है। आप समझ रहे हो ये किससे मिलकर बना होता है? काइटिनियस प्लेट से मिलकर बना होता है, इसको स्क्लेराइट्स बोलते हैं। अच्छा डी, समझ रहे हो ना? ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में दे रखा है, ये ध्यान रखना है। अगर मैं आपको जैसे मैं मान लो मोबाइल कहाँ है, मान लो ये कॉकरोच है, ठीक है, तो कॉकरोच के ऊपर एक प्लेट होती है, साइड में भी प्लेट होती है, ठीक है, और नीचे भी प्लेट लगी होती है। तो कॉकरोच में चार प्लेट्स होते हैं, ठीक है, अपर, डोर्सल, वेंट्रल और दो प्लेट लेटरल होंगी, ठीक है। तो अगर मैं कॉकरोच की बात करता हूं तो डोर्सल, वेंट्रल, लेटरल, एक मिनट चार्जिंग पर लगाता हूं, है ना। तो कॉकरोच की अगर मैं बात करूं तो जो एक्सोस्केलेटन है जो काइटिनियस प्लेट से मिलकर बना है, ठीक है, तो इसके अंदर समझने की कोशिश करना, तो ये चार प्लेट्स होती हैं इसकी, एक ऊपर होगी, एक नीचे होगी, दो लेटरल साइड में होंगे, जो आपस में बीच में जॉइंट्स होते हैं, इनके बीच में जॉइंट्स जो आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं कुछ छोटे छोटे टिश्यू से। It is a membrane like structure, ठीक है। और इतना ही नहीं, इसमें जो ऊपर वाली प्लेट नीचे वाली प्लेट से जुड़ी होती है कुछ खास टाइप के मसल से, इनको टर्गोस्टर्नल मसल्स बोलते हैं। तो चार प्लेट्स होती हैं इसके अंदर कॉकरोच के हर सेगमेंट में, कॉकरोच के हर सेगमेंट में। ये तो डोर्सल प्लेट हो गई, डोर्सल, एक प्लेट नीचे लगी होगी वेंट्रल, और ये लेटरल साइड में होती है लेटरल, लेटरल प्लेट। एक डोर्सल होगी, एक वेंट्रल होगी और दो लेटरल होंगी। लेटरल दो प्लेट होती हैं, दो टू लिख देता हूं, क्लियर है बिल्कुल। तो चार प्लेट होती हैं, ऐसे याद रखो। हमारे वेंट्रल साइड पर स्टर्नम होता है, मेरी वेंट्रल साइड पर यहाँ क्या लगा हुआ है, स्टर्नम लगा हुआ है। स्टर्नम वेंट्रल साइड पर है, तो इसकी जो स्टर्नाइट्स होती है, स्टर्नाइट्स होती है वेंट्रल साइड पर बोलते हैं स्टर्नाइट्स, इसको टर्गाइट्स बोलते हैं, टर्गाइट्स। इसको प्लूरॉन बोलते हैं, प्लूरॉन, प्लूरॉन। तो टर्गाइट्स, स्टर्नाइट्स और प्लूरॉन, समझ रहे हो ना मेरी बात, टर्गाइट्स, स्टर्नाइट्स और प्लूरॉन, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। प्लूरॉन कितने बताए मैंने, दो बताए, लेटरल साइड पे दो प्लेट होते हैं, तो टोटल 4 प्लेट होते हैं, जिसमें प्लूरॉन दो होती हैं, टर्गाइट्स और स्टर्नाइट्स एक एक होती हैं। ये चारों प्लेटें आपस में जुड़ी होती हैं, यानी इन चारों के बीच में ज्वाइंट होते हैं। ये चारों प्लेटें एक दूसरे के ऊपर मूव कर सकती हैं, मूव कर सकती हैं, मूवेबल हैं, यानी यहां पर जॉइंट्स बने हुए हैं। इसलिए इन जो जॉइंट्स बनाने वाली जो मेम्ब्रेन्स हैं, इनको नाम दिया हमने ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन। ऑर्थो मतलब ज्वाइंट, ऑर्थो मतलब ज्वाइंट। ऐसे मेम्ब्रेन जो ज्वाइंट बनाने का काम करते हैं उनको बोलते हैं ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन, ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन। और इसको बोलते हैं टर्गोस्टर्नल मसल्स।
समझ रहे हो। अच्छा, आर्थ्रोइडल मेम्ब्रेन का एक नाम और एनसीईआरटी ने रखा है आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन, आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन। तो आर्टिकुलेटिंग मेम्ब्रेन बोलो, ठीक है, ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन बोलो, आर्टिकुलेशन करा रही है प्लेटों को, so it is called articulating membrane. Joints बने हुए हैं तो जॉइंट को ऑर्थो बोलते हैं, तो ऑर्थोरॉइडल मेम्ब्रेन, ठीक है। जो टर्गा को स्टर्ना से जोड़ रही है, जो टर्गा को स्टर्ना से जोड़ रही है, टर्गोस्टर्नल मसल्स, क्लियर बिल्कुल। चारों प्लेट हो गए, डोर्सल टर्गाइट्स या टर्गा, टर्गा भी बोल सकते हो, स्टर्नाइट्स या स्टर्ना, ठीक है, और लेटरल साइड वाली प्लूरन हो गई। तो ये पूरा इसका जो एक्सोस्केलेटन है इन्हीं चार प्रकार की प्लेटों से मिलकर के बनता है, जो एनसीईआरटी ने भी बखूबी बड़े अच्छी तरीके से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। एनसीईआरटी ने बहुत अच्छी तरीके से इसको एक्सप्लेन किया है। तो ये चीज समझ में आई है? अरे आई या नहीं आई? आई, बिल्कुल आई होगी, ठीक है। अभी इसका मैं स्ट्रक्चर देखो, पूरा स्ट्रक्चर देखोगे ना, इसका हर सेगमेंट इन चारों प्लेटों से मिलकर बना होगा, हर सेगमेंट में चारों प्लेट है, ठीक है। आप उसकी पूरी बॉडी को आप तीन पार्टों में डिवाइड कर सकते हो, ठीक है, जैसे हेड, थोरैक्स, एब्डोमेन। कॉकरोच की भी दो अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, एम्ब्रियोनिक स्टेज और एडल्ट। एम्ब्रियोनिक स्टेज और एडल्ट। अगर आपसे कहा जाए कि इसके हेड में कितने सेगमेंट होते हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेज में 6 सेगमेंट होते हैं, पर एडल्ट में कितने होते हैं? एक। ये एनसीईआरटी में दे रखा है, एनसीईआरटी में ये दे रखा है, इस पर क्वेश्चन आएगा। बहुत छोटी छोटी पॉइंट्स हैं जहां बच्चे नहीं ध्यान देते। यानी एम्ब्रियोनिक स्टेज में 6 सेगमेंट थे, वो एडल्ट में एक सेगमेंट में रह गए, सारे सेगमेंट फ्यूज कर गए। ये वाली बात एनसीईआरटी में दे रखी है, एनसीईआरटी डायरेक्ट लाइन दे रखी है, ठीक है। पर बच्चा कहता है सर हेड में एम्ब्रियोनिक में 6 थे, एडल्ट में 1 था, तो थोरैक्स और एब्डोमेन में क्या होगा वो मैं बता देता हूं, ठीक है। एब्डोमेन में कोई फ्यूजन नहीं होता, 3 सेगमेंट और 3 सेगमेंट एडल्ट में होते हैं। हाँ, एब्डोमेन में जरूर 11 सेगमेंट एब्डोमेन में होते हैं, तो यहां पर ओनली 10 सेगमेंट होते हैं। यानी अगर कंक्लूजन निकाला जाए कंक्लूजन निकाला जाए तो टोटल नंबर ऑफ सेगमेंट यहां पर 20 होते हैं और टोटल नंबर ऑफ सेगमेंट यहां पर 14 होते हैं। Total segment in cockroach body, ठीक है। तो समझ में आ गया, 20 है, काउंट कर लो, 20 बैठेंगे, 14 बैठेंगे, ठीक है। समझ में आया नहीं आया? इन पर क्वेश्चन बने हुए हैं, पर पहला वाली लाइन सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, जिस पर क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। हेड में कितने सेगमेंट, हेड क्वेश्चन आएगा कि एडल्ट के हेड का फॉर्मेशन कितने सेगमेंट के फ्यूज होने से बना है। आप बोलोगे 6 सेगमेंट आपस में फ्यूज हो जाते हैं, सिंगल सेगमेंट बनता है, ठीक है, जो कॉकरोच के हेड का फॉर्मेशन करता है, कॉकरोच के हेड का फॉर्मेशन करता है। मेरी बात समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो? ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब इसकी बॉडी को 3 पार्ट में डिवाइड किया है, वापस मैं समझा रहा हूं, ठीक है, ठीक है, एक मिनट नहीं आ रहा, ठीक है। इसकी बॉडी को 3 पार्ट में डिवाइड किया है, ध्यान से देखोगे, ये तो हेड वाला रीजन है, हेड वाला रीजन है, ये हेड है, ये थोरैक्स है। थोरैक्स के तीन रीजन होते हैं, प्रोथोरैक्स, प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स, मेटा, 3 थोरैक्स होती हैं, ठीक है। तो मीजोथोरैक्स दिखा रखा है इसमें, मेटाथोरैक्स दिखा रखा है इसमें, ऊपर वाला पार्ट क्या होगा, प्रोथोरैक्स, क्योंकि प्रोथोरैक्स की कवरिंग को प्रोनोटम बोलते हैं, it is a covering of prothorax. अब ये समझ में आ गया कि थोरैक्स कितने होते हैं, 3 सेगमेंट होते हैं, प्रो मीजो मेटा, प्रो मीजो मेटा, ठीक है। अब यहां विंग्स दिख रहे हैं, ये विंग्स ऐसा लग रहा है प्रोथोरैक्स से जुड़े हुए हैं, नो, प्रो से नहीं जुड़े हुए हैं, ये मीजोथोरैक्स से जुड़े हुए हैं, समझ रहे हो, और ये वाले मेटाथोरैक्स से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में अगर मैं टेगमिना की बात करता हूं, टेगमिना, टेगमिना, ये 4 विंग्स हैं, 4 विंग्स, ठीक है। किससे कनेक्टेड होते हैं? आप बोलोगे मीजोथोरैक्स से, मीजोथोरैक्स से। जबकि हाइंड विंग, हाइंड विंग किससे जुड़े होते हैं? हाइंड विंग ये मेटाथोरैक्स से है, मेटाथोरैक्स से। क्लियर है बिल्कुल। टेगमिना का एक नाम और होता है, इसको इलाट्रा भी बोलते हैं, इलाट्रा, इलाट्रा बोलो या टेगमिना बोलो, नीट में आए हुआ क्वेश्चन है, समझ रहे हो ना मेरी बात। नीट में मैं और मेरे मतलब शुरू से बताता आ रहा हूं बेटा, नीट में आएगा आएगा आएगा, देख लो कितने बार आ चुका है, समझ जाओगे, 2 बार नीट में आ चुका है, ठीक है। तो tegmina, elytra, 4 wings mesothorax से जुड़े होते हैं, हाइंड विंग्स मेटाथोरैक्स से जुड़े होते हैं, ठीक है। ये समझ में आ गया, मेन पॉइंट्स थे। फिर लेग एक तो मैं सारे बता ही दूंगा, उसमें कुछ भी नहीं है ऐसा। लास्ट में एब्डोमेन हो गया, ये एनल सरकाय हैं, एनल सरकाय ये मैं आगे बताने वाला हूं इनके बारे में, ठीक है। मेन जो कंफ्यूजिंग पॉइंट थे वो प्रोनोटम वाला था, ठीक है। टेगमिना को इलाट्रा भी बोलते हैं और ये मीजोथोरेक्स से जोड़ते हैं, ना कि प्रोथोरेक्स से। देखने में लग रहा है प्रो, पर एक्चुअल में मीजो से जुड़े हुए हैं, ये मेटा से जुड़े हुए हैं। प्रोथोरेक्स से कोई भी विंग्स कनेक्ट नहीं होता, क्लियर है बिल्कुल। हाँ, लेग जरूर 3 पेयर होते हैं, 1 पेयर प्रोथोरेक्स, 1 पेयर मीजोथोरेक्स और 1 पेयर मेटाथोरेक्स से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। तो चलो अब चलते हैं एक एक करके आगे। सबसे पहले हम बात करेंगे हेड वाला रीजन, ठीक है। पूरे के पूरे हेड की बात कर रहे हैं हम, समझना मेरी बात। हेड में हम दो चीजों की बात करेंगे। सबसे पहले कवरिंग ऑफ हेड, और हेड में लगे हुए होते हैं इसके mouth part, covering of head and mouth part, दोनों को लेके चलते हैं। सबसे पहले नंबर 1 ए लिख देता हूं, A covering and mouth part, covering and mouth part, same वही चीज। अगर मैं हेड की बात करता हूं, जैसे मान लो, फिर से मोबाइल ही उठाते हैं, बोतल ले लेते हैं। ये कॉकरोच है, ये कॉकरोच का हेड है, ऐसे लगा हुआ होता है हेड, ठीक है, कुछ ऐसे समझना। ये कॉकरोच है, ये कॉकरोच का हेड है। तो कॉकरोच के हेड को बनाने के लिए समझना, एक तो ऊपर प्लेट होगी वर्टेक्स, दो प्लेट साइड में होगी जीना, एक प्लेट नीचे होगी, ठीक है, क्लाइपियस, एक प्लेट फ्रंट पर भी लगी होगी फ्रॉन्स, फ्रंट पर। तो 1 2 3 4 और फ्रंट पर 5, टोटल 5 प्लेट होती हैं, ठीक है। तो इनके बारे में बताने वाला हूं मैं इसके हेड वाले रीजन के अंदर। कुछ ऐसा बनता है इसका, इसके स्ट्रक्चर पूरा का पूरा समझना। जो ऊपर वाली प्लेट होती है ना, ऊपर हेड बना रही है, ऊपर रूफ ऊपर की, ठीक है, वर्टेक्स। लेटरल साइड में जो होती है जेना, लोअर साइड में जो होती है नीचे क्लाइपियस, और फ्रंट पर जो लगी होती है फ्रॉन्स। समझ में आ गया होगा, इधर भी जेना ही होगी, ठीक है। तो जो ऊपर की रूफ बना रही है, छत बना रही है, समझ रहे हो ना मेरी बात, छत बना रही है, रूफ बना रही है, वो कौन सी है? वर्टेक्स। वो कौन सी है? वर्टेक्स। देखते जाओ, ठीक है, वो कौन सी है? वर्टेक्स। साइड में कौन सी है? जेना। फ्रंट पर कौन सी लगी है? फ्रॉन्स। नीचे कौन सी लगी है? क्लाइपियस, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आया हुआ है, ये सारी इसलिए बताई मैंने, क्वेश्चन इस पर आया हुआ है। क्वेश्चन ये था कि कॉकरोच के माउथ पार्ट किस प्लेट से कनेक्टेड होते हैं? कॉकरोच के माउथ पार्ट किस प्लेट से कनेक्टेड होते हैं? तो कॉकरोच के माउथ पार्ट नीचे ही तो होंगे भाई, कॉकरोच ऐसा होता है नीचे, तो माउथ पार्ट कहाँ होंगे? नीचे होंगे। तो माउथ पार्ट जब नीचे होंगे तो नीचे वाली प्लेट से कनेक्टेड होंगे। नीचे वाली प्लेट कौन सी है? क्लाइपियस। तो जो माउथ पार्ट होते हैं वो क्लाइपियस से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। जो माउथ पार्ट होते हैं क्लाइपियस से क्या होते हैं? जुड़े हुए होते हैं। माउथ पार्ट किससे जुड़े हुए होते हैं बेटा? क्लाइपियस से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। जो किस टाइप के होते हैं? Biting and chewing type, biting and chewing type. ये क्वेश्चन कहीं पूछा गया है। कॉकरोच के जो माउथ पार्ट होते हैं किससे जुड़े होते हैं? क्लाइपियस से जुड़े होते हैं। और किस टाइप के होते हैं? बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के होते हैं, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के होते हैं। चलो, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के माउथ पार्ट होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है। बाइटिंग च्यूइंग समझते हो? खाने और चबाने वाले, वेरी वेरी। तो सबसे पहले मैं covering and mouth part of cockroach बात कर रहा हूं। कवरिंग का मतलब है इसके हेड को बनाने वाली plates, vertex, clypeus, gena, front पर फ्रॉन्स। क्वेश्चन आया हुआ है माउथ पार्ट किस प्लेट से कनेक्टेड होते हैं? क्लाइपियस से कनेक्टेड होते हैं। किस टाइप के होते हैं? बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप के होते हैं, चबाने, खाने और चबाने वाले, खाने और चबाने वाले। समझ पा रहे हो मेरी बात? ठीक है। अब अपने माउथ पर ध्यान अपने समझना, देखो अपना ऊपरी lips, upper lips, lower lips, ठीक है, दोनों के बीच में क्या है? टंग, ऊपरी जबड़ा और निचला जबड़ा, ठीक है, अपर जॉ लोअर जॉ। फिर समझना मेरी बात, अपर लिप्स लोअर लिप्स, ठीक है, दोनों के बीच में टंग। मेरी बात समझ पा रहे हो? फिर से बोल रहा हूं, तुम्हारे चक्कर में सब करना पड़ता है, ठीक है। समझो, अपर लिप्स, लोअर लिप्स, ऊपरी जॉ, लोअर जॉ, बीच में क्या है? टंग। पोजीशन समझ में आ गई? सेम ऐसी पोजीशन यहां बनानी है आपको, ठीक है। तो अगर मैं माउथ पार्ट की बात करता हूं, number 1 upper lip, number 2 lower lip, दोनों के बीच में क्या होगी? टंग। टंग को क्या बोलेंगे? हाइपोफेरिंग्स, हाइपोफेरिंग्स। अच्छा, तीसरा चौथा, हाइपोफेरिंग्स के अलावा ऊपरी जबड़े को क्या बोलेंगे? मैक्सिला। और लोअर वाले जो को क्या बोलेंगे? मैंडिबल, मैंडिबल। समझ रहे हो ना, एकदम क्लियर है। ऊपर वाले को क्या बोलेंगे? मैक्सिला, और लोअर वाले को क्या बोलेंगे? मैंडिबल। तो चारों एकदम समझ में आ गए होंगे किस किस तरीके से किसका अरेंजमेंट है। बहुत अलग तरीके से बना रहा हूं, ये जो तरीका है ना, मतलब तुम्हारे सारे शॉर्ट नोट्स फेल हो जाएंगे, सब कुछ फेल है। ये पूरा एक इमेजिनरी सिस्टम है, ठीक है, कि इस पूरी थ्योरी को कैसे डिफरेंट वे में कन्वर्ट किया जाए जो टिपिकल से टिपिकल चीज को भी बच्चे के ब्रेन में सेट करा दे। आप समझ रहे हो? तो यही वो तरीका है, ठीक है। तो आपको पूरा ढांचा समझ में आ गया, किस प्लेट से माउथ पार्ट जुड़े हुए हैं, ये एक मेमोरी क्रिएटिंग पॉइंट्स हैं, समझ रहे हो, क्योंकि कैसे याद रखा जाए। अब आप सब कुछ भूल जाओगे तो इतना ध्यान रहेगा कि यार लोअर प्लेट से मैंने माउथ पार्ट जोड़े थे, क्लाइपियस से जोड़े थे, ठीक है। बाइटिंग एंड च्यूइंग आपको याद रहेगा, upper lip, lower lip, hypopharynx, maxilla, mandible याद रहेगा। समझ में आया इसको? अच्छा, अपर लिप लोअर लिप को बोलते क्या है ये लिखा देता हूं मैं, जो एनसीईआरटी में दे रखा है, लैब्रम और लेबियम, लैब्रम लेबियम, ठीक है। अब लैब्रम, लैब्रम को अपर लिप बोलेंगे, इसको लोअर लिप बोलेंगे, इसको टंग बोलेंगे, इसको अपर जॉ, अच्छा इसको अपर जॉ बोल सकते हो या मैक्सिला, मैंडिबल लोअर जॉ, भाई हमारा भी तो मैंडिबल होता है, आप समझ रहे हो ना मेरी बात, हमारा मैंडिबल होता है ऊपर, एक्चुअली जॉ नहीं बोल सकते इसको, ठीक है, क्योंकि ये मैक्सिलरी पल्प की फॉर्म में होता है, सेंसरी पार्ट बोल सकते हो, उसका सेंसरी पार्ट है, सेंसरी पल्प बोलोगे। अभी डायग्राम दिखाता हूं एनसीईआरटी का, सेंसरी पल्प, और ये लोअर जॉ हो गई। तो इसका जो अरेंजमेंट इस तरीके से होता है, मैं एनसीईआरटी का डायग्राम भी दिखाऊंगा आपको, तब आगे बढ़ेंगे। देख ध्यान से देखो, ये तो क्या लैब्रम, ये लेबियम नीचे होता है, बिल्कुल पोजीशन ये ऊपरी अपर वाला पार्ट ऊपर अपर लिप हो गया, लोअर लिप हो गया, दोनों के बीच में हाइपोफैरिंक्स टंग हो गई। मैंडिबल, मैंडिबल ये जो है इनमें काइटिनियस टीथ होते हैं ग्राइंडिंग के लिए, काइटिनियस टीथ ग्राइंडिंग रीजन है इनका, ठीक है। और यहां पर सेंसरी पल्प लगे हुए हैं मैक्सिला के अंदर, लेबियम में भी सेंसरी पल्प लगे हुए हैं, इसलिए लेबियम को हम सेकेंडरी मैक्सिला भी बोल सकते हैं, क्योंकि लेबियम में भी सेंसरी पल्प है और मैक्सिला में भी सेंसरी पल्प है, समझ रहे हो, इसलिए आपको उसको सेकेंडरी मैक्सिला बोल सकते हो। समझे या नहीं समझे, वापस आ रहा हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन आएगा लैब्रम और लेबियम, इनमें से लोअर और अपर जॉ कौन सा है हम भूल जाते हैं, ठीक है। ऐसे याद रखो कि हम जो भी ब्रांडिंग करते हैं वो कहां करते हैं, कॉलर के अंदर, कॉलर ये है, मैं समझ जाओ ना यार, ठीक है, नहीं दिखेगा फिर भी, हाँ दिख गया दिख गया दिख गया दिख गया। जो भी कपड़ों की ब्रांडिंग होती है, टेलर कहां ब्रांडिंग करता है, दिख पा रही है क्या? अच्छा ब्लैक कलर से नहीं दिखेगी। कॉलर अपने जो कपड़ों की ब्रांडिंग करता है कॉलर के नीचे करता है, अंदर करता है, बाहर तो नहीं करता ना। अरे वो मैं देसी ब्रांड की, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, टेलर की, दर्जी की नहीं जानते, कई बच्चे दर्जी नहीं जानते होंगे, ठीक है ठीक है। तो जो टेलर होता है ना, जो कपड़े सिलता है, वो अपनी ब्रांडिंग, अपना नाम फ्रंट पर नहीं लगाता। अब वो ब्रांड छोड़ दो, ठीक है, लुइस फिलिप और ये, ठीक है, जो भी है, इन ब्रांड्स की बात नहीं कर रहा मैं, ठीक है। मैं बात किसकी कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं यहां पर जो टेलर दर्जी, वो ब्रांडिंग कहां करता है, अंदर करता है, कॉलर के नीचे, कॉलर के ऊपर ब्रांडिंग नहीं होती, ठीक है। तो नीचे लैब्रम, लेबियम, लेबलिंग कहां होती है, लेबियम, लेबलिंग हमेशा कॉलर के नीचे होती है। तो लेबियम भाई बकवास है पर काम की चीज है, ठीक है, बकवास है पर यही बकवास आपको लास्ट टाइम पर एक क्वेश्चन सॉल्व करा देगी। और ध्यान रखना इस बार एक एक नंबर पर, समझ रहे हो, सिलेक्शन हुए हैं और रुके हैं, एक एक नंबर पर, ठीक है, हजारों ऊपर हजारों नीचे हो गए हैं, तो एक एक नंबर की वैल्यू होती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो लैब्रम और लेबियम, तो अब कौन सा समझ में आ रहा है, लैब्रम अपर होगा, लेबियम, लेबियम ये लोअर लिप होगा, आपको याद रहेगा, ठीक है। इसमें लोअर लिप को हम सेकेंडरी मैक्सिला भी बोलते हैं, सेकेंडरी क्यों बोलते हैं सेकेंडरी मैक्सिला, क्योंकि यहां पर सेंसरी पल्प देखने को मिलते हैं, सेंसरी पल्प यहां प्रेजेंट होते हैं। समझे या नहीं समझे? चलो समझ गए, ठीक है। अब तो कुछ बचा ही नहीं, सारा का सारा हो गया। बताओ यहां तक कोई डाउट शाउट? बस ये ध्यान रखना है आपको कि जो मैंडिबल एनसीईआरटी ने दे रखे हैं ये काइटिनियस टीथ होते हैं, ग्राइंडिंग फॉर ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, फॉर ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, खाने चबाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। ग्राइंडिंग रीजन, समझे या नहीं समझे? अच्छा, ये माउथ पार्ट वाला पार्ट तो एकदम क्लियर हो गया, मुझे नहीं लगता कोई डाउट शाउट है आपको। अब कभी कभी ये वाला डायग्राम भी पूछ लेता है, तो ध्यान रखना है आपको इस डायग्राम के अंदर। ये तो ऑसिलस हो गए, सिंपल आईज, पर इस पर क्वेश्चन नहीं आता। हमेशा क्वेश्चन आएगा कंपाउंड आईज के ऊपर। किसके ऊपर आएगा? कंपाउंड आईज फॉर विजन, ये विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर है? ये तो एंटीने दिख ही रहे हैं, it is antennae, ठीक है। अब यहां कंफ्यूजन होगा, अगर समझो ऐसे कॉकरोच है, ऐसे फ्रंट पर ऐसे, ये कॉकरोच है, ये ऐसे, क्लियर है बिल्कुल, ये कॉकरोच है, तो आगे क्या होगा मेरा और पीछे क्या होगा, ठीक है, आप समझना मेरी बात। तो ऐसे में देखो लेब्रम और लेबियम, आगे तो लेब्रम होगा, पीछे लेबियम होगा, लेबियम पीछे, इन्हीं में कंफ्यूजन होगा, लेबियम पीछे लेब्रम आगे, बस इसी में कंफ्यूजन होगा। मैंडिला मैक्सिबल में कंफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि मैक्सिला के अंदर पल्प होते हैं, मैक्सिला के अंदर पल्प होते हैं, तो मैक्सिला पहचान लोगे, मैंडिबल में पल्प नहीं होते। अब चारों में अंतर समझ में आ गया। लेब्रम और लेबियम, लेब्रम आगे का है तो लेबियम पीछे का है, लोअर लिप को लेबियम बोलते हैं, लोअर लिप। समझ में आया नहीं आया? तो इससे आप इस डायग्राम को अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाओगे। कुछ नहीं बचा, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं थोरैक्स। अच्छा, हेड वाले रीजन में एक दो चीजें और ऐड कर सकते हो, जैसे, ठीक है, पोजीशन ऑफ हेड, पर एनसीईआरटी में नहीं दे रखी पोजीशन, ठीक है, चलो फिर भी एक दो पॉइंट तो मैं ऐड कर ही दूँ, कोई नहीं।
हाइपोग्नेथस, हाइपो माने नीचे, नेथा माने जॉ, हाइपोग्नेथस पोजीशन होती है। मानो ये कॉकरोच है, इसकी बॉडी एक्सिस से ठीक 90 एंगल पर कॉकरोच का हेड ऐसा होता है, ठीक है, 90 एंगल पर, ठीक है, क्योंकि नेथा, नेथा नीचे होता है, हाइपो, हाइपो नेथा, नेथा नीचे, हाइपोग्नेथस पोजीशन, ठीक है। Number second, number third, antennae. अभी मैंने दिखाया था आपको एंटीने के बारे में। एंटीने कॉकरोच में वन पेयर होते हैं। कॉकरोच के अंदर एंटीने कैसे होते हैं बेटा? वन पेयर एंटीने होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं जिनके ऊपर सेंसरी रिसेप्टर लगे होते हैं, ठीक है। एंटीने वन पेयर होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, ठीक है, और उनके ऊपर सेंसरी रिसेप्टर लगे होते हैं। एनसीईआरटी ने एक लाइन दे रखी है, इनका काम क्या होता है? देखो कॉकरोच एंटीने को हमेशा हवा में रखता है, ऐसे ऐसे क्या करता है, मूव करते रहते हैं। ये इनमें सेंसरी रिसेप्टर लगे हुए हैं, कीमो रिसेप्टर वगैरह, ठीक है। ये मॉनिटरिंग करता है, ठीक है, मॉनिटरिंग the environment, पूरे एनवायरनमेंट को मॉनिटर करता है कि मेरे आसपास प्रे है या प्रेडेटर, दुम दबा के भागना है या समझ रहे हो किसी का शिकार करना है, तो उसके लिए काम आते हैं एंटीने। वन पेयर होते हैं, सेगमेंटेड होते हैं, सेंसरी रिसेप्टर इनके ऊपर प्रेजेंट होते हैं, help in monitoring the environment. यहां तक समझ में आया नहीं आया? आ गया होगा, ठीक है। 3 पॉइंट करा दिए मैंने इसके लिए। अच्छा, इसके अलावा और हेड पर क्या लगा था? आईज, एक आईज और ऐड कर देता हूं मैं। आईज की बात करते हैं ना, तो आईज मैंने दो टाइप की बताई थी आपको, अभी बता के चुका हूं। सिंपल आईज जो वेस्टिजियल हैं, कोई काम की नहीं है, वन पेयर होती है, लेकिन जस्ट अभी दिखाया था मैंने आपको, ठीक है, जस्ट अभी डायग्राम दिखाया मैंने, ठीक है। Ocellus simple eyes one pair होती है, इधर एक उधर और होगी, वेस्टिजियल होती है, ठीक है, इनको ऑसिलस बोल सकते हो।
ऑसिलस वेस्टिजल होते हैं। हाँ, एक और होते हैं, इनको कंपाउंड आईज बोलते हैं, कंपाउंड आई, ये भी वन पेयर होते हैं, वन पेयर। ये एक्चुअल में विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, फॉर विजन। कैसा विजन समझाता हूं, फॉर विजन, ठीक है, फंक्शनल होते हैं भाई। कंपाउंड का मतलब ही है, कंपाउंड का मतलब है जो छोटी छोटी यूनिटों के मिलने से बनती है वो कंपाउंड आईज है, समझ रहे हो? जो छोटी छोटी यूनिटों के मिलने से बनती है वो कंपाउंड आईज है, ठीक है। तो इसकी यूनिट क्या होगी, यूनिट बताओ जरा, कि कंपाउंड आईज तो यूनिट तो होगी ना इनकी, यूनिट क्या होगी, यूनिट ओमेटीडिया, और कह सकते हो 2000 ommatidia present in each eyes. बस इतना ही याद रख लो, एनसीईआरटी के हिसाब से मोर देन सफिशिएंट, ठीक है। ये विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इनकी यूनिट ओमेटीडिया होती है, 2000 ommatidia present in each eyes, ठीक है। चाहो तो अगर एडिशनल पॉइंट चाहो तो याद कर सकते हो, इनका जो विजन होता है ना वो मोज़ैक होता है, मोज़ैक, मोज़ैक, मोज़ैक का समझते हो? मोज़ैक का मतलब होता है जो छोटी छोटी यूनिटों के मिलने से बनता है। जैसे मान लो एक बचपन में गेम खेला होगा आपने, बचपन में गेम खेला होगा आपने, जैसे कोई आपको गेम मिलता था, ऐसे मानो एक बॉक्स में आता था, कोई इमेज होती थी, जैसे मानो किसी पेड़ की इमेज है, उसके टुकड़े होते थे, उनको जोड़ना होता था, जोड़ करके कंप्लीट इमेज बनती थी, ये आईक्यू टाइप का एक था, उसको मोज़ैक बोलते हैं। तो कॉकरोच की जो आईज होती है ना वो लगभग 2000 ओमेटिडिया के मिलने से बनती है। अगर कॉकरोच की आईज देखो ना ऐसे होगी, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 2000 ओमेटिडिया होंगे। अगर आप इसके सामने खड़े हो गए ना तो आपके 2000 टुकड़े कर देगा। फिर ये सारे 2000 ओमेटिडिया की इमेज कहाँ जाएगी, ब्रेन के अंदर, ब्रेन में सारे जोड़े जाएंगे, जोड़ करके कंप्लीट इमेज बनती थी। तो ऐसा इमेज, ऐसा विजन जो छोटे छोटे टुकड़ों के मिलने से बनता है उसको मोज़ैक बोलते हैं, क्योंकि इसकी आईज एक्चुअल में छोटी छोटी यूनिटों के मिलने से बनी है, जिसको हम बोलते हैं ommatidia. 2000 ommatidia present in each eyes, हर एक आंख में 2000 ओमेटिडिया होते हैं, समझ रहे हो? ईच आईज कर दिया मैंने, आई, कोई नहीं समझे या नहीं समझे? ये हेड वाला रीजन कंप्लीट हो जाता है, फुल्ली कंप्लीट हो जाता है। टाइम देखें, ओके चलो ठीक है, चलो अभी तो है टाइम। यहां तक क्लियर है, पोजीशन ऑफ हेड क्लियर हो गई, एंटीने क्लियर हो गए, आईज क्लियर हो गए। अब आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है थोरैक्स, समझ रहे हो? थोरैक्स के 3 सेगमेंट होते हैं। अब आ जाओ, अभी बताया थोरैक्स में कितने सेगमेंट होते हैं, 3, प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स और मेटाथोरैक्स। चलो भाई, प्रो, मीजो एंड मेटा, ये भी बहुत प्यारी ट्रिक है। Prothorax, mesothorax, meta thorax, prothorax, mesothorax और मेटाथोरैक्स, ये 3 सेगमेंट होते हैं थोरैक्स के, ठीक है। प्रोथोरैक्स की कवरिंग को हम प्रोनोटम बोलते हैं, जस्ट अभी बता के चुका हूं मैं। प्रोनोटम इसको कवर करने वाली एक प्लेट होती है, प्रोनोटम, ये ऐसे अभी मैंने बताया था इसके डायग्राम में। प्रोनोटम इसकी कवरिंग को बोलते हैं, प्रोथोरैक्स की कवरिंग को। एक बात क्लियर है। दूसरी बात, विंग्स ध्यान रखना, प्रोथोरैक्स में विंग्स नहीं मिलते, wings only present in meso and meta. मैं लिख देता हूं इधर, तो हम विंग्स के बारे में बात करेंगे। विंग्स 2 पेयर होते हैं, और इस साइड हम लेग्स के बारे में बात करेंगे, ये 3 पेयर होते हैं, समझना। अब 2 पेयर होते हैं, 1 pair present in meso and 1 pair present in meta. समझने की कोशिश करना। जैसे मान लो ये मेटाथोरैक्स के विंग्स हैं, सॉरी हाँ, ये मीजोथोरैक्स के विंग्स हैं, इस तरीके से होते हैं। सेम 1 पेयर इधर होंगे, समझ रहे हो। ये बहुत बड़े होते हैं, ये छोटे होते हैं, ये प्रोटेक्शन के लिए होते हैं, ये ओनली फॉर फ्लाइट, कभी उड़ना हो तो, ठीक है, ऐसे याद भी रहेगा। तो इन विंग्स को हम नाम से लिख रहे हैं, ठीक है। एक को तो बोलते हैं फोर विंग्स, ठीक है, आगे वाले फोर विंग्स को हम और क्या क्या बोल सकते हैं, टेगमिना या इलाट्रा भी बोल सकते हो, ELYTRA। ये बात चल रही है फोर विंग्स की, क्लियर बिल्कुल। फोर विंग्स वन पेयर होते हैं, बता ही चुका हूं मैं, वन पेयर। काइटिनियस होते हैं, हार्ड होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, ठीक है, डार्क होते हैं, for protection, for protection of hind wings. बस हाइंड विंग को प्रोटेक्ट करते हैं ढकने के लिए। जबकि अगर मैं हाइंड विंग की बात करता हूं, हाइंड विंग की बात करता हूं, ये अंदर ये पतले वाले ये, ठीक है, ये भी वन पेयर होते हैं, वन पेयर है, पर बहुत पतले होते हैं, मेम्ब्रेनस होते हैं, बहुत पतले, मेम्ब्रेनस थिन होते हैं, बहुत ट्रांसपेरेंट होते हैं। काम क्या है इनका? फॉर फ्लाइट। ये एक्चुअल में उड़ने का काम करते हैं, उड़ने के लिए होते हैं, ठीक है। इनको नुकसान ना हो जाए तो फोर विंग्स इनको प्रोटेक्ट करके रखते हैं, ढक के रखते हैं। जब उड़ना होता है ना, ये ऊपर हो जाते हैं, ये बाहर निकल आते हैं और उड़ना चालू कर देते हैं, समझे? तो विंग्स की कहानी सिर्फ इतनी ही है। और ये डायग्राम आप दिमाग में बिठा लोगे ना, जिंदगी में नहीं निकलेगा, क्योंकि विंग्स पर क्वेश्चन जब भी आते थे बच्चे गलत करके आते ही आते थे। फोर विंग्स में, फोर प्रोथोरैक्स में विंग्स नहीं मिलते। ये क्रॉस आपको याद दिलाएगा, यार हमने क्रॉस बनाया था, कहां बनाया था, समझ में आया नहीं आया? ठीक है, आ रहा है बेटा, आएगा भाई, आएगा आएगा, बहुत अच्छी तरीके से आएगा, ठीक है। तो विंग्स वाला पार्ट मुझे लगता है क्लियर है, यहां तक कोई डाउट नहीं है। अब मैं लेग वाले पार्ट की बात करता हूं। तो लेग मैंने बताया बेटा 3 पेयर होते हैं, यानी 1 pair present in each segment, left right left right left right, समझ रहे हो? अब मैं सब जगह तो बनाऊंगा नहीं, एक ही बना देता हूं, किसी में भी इसमें बना देता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा एक छोटी सी ये वाली बोन, मतलब सेगमेंट। फिर हम बनाएंगे एक नया सेगमेंट, ये सेगमेंट दूसरा, तीसरा हम बनाएंगे ये सेगमेंट, फिर अगला हम बनाएंगे ये सेगमेंट। फिर हम छोटे छोटे सेगमेंट बनाना चालू कर देंगे, ठीक है। 1 2 3 4 5, ये इसका लेग वाला रीजन हो गया, समझना, ठीक है। एक एक समझना, ऐसे याद रखो। अभी मैं अपने ह्यूमन वाला पढ़ाऊंगा तब आपको एकदम एकदम रट जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर मैं ह्यूमन की बात करता हूं तो हमारी जो आधी कूल्हे की हड्डी होती है, हाफ ऑफ पेल्विक, अपने जो हाफ ऑफ पेल्विक होती है इसको हम कॉक्सल बोन बोलते हैं, कॉक्सल बोन, ठीक है। हाफ ऑफ पेल्विक को कॉक्सल बोलते हैं। तो पहले कॉक्सल आएगी, तो कॉक्सल से आपको याद रहेगा यहां पर पहले कॉक्सा आएगी, ये क्या आएगी? कॉक्सा, कॉक्सा, ठीक है। फिर एक ये हमारे अंदर नहीं मिलती पर नाम याद रखना, इसको ट्रोकेंटर बोलते हैं, सबसे छोटी यही होती है, स्मॉलेस्ट, ठीक है। फिर हमारी थाई बोन होती है बेटा, थाई बोन फीमर, भाई थाई बोन होती है ना हमारी फीमर, तो भाई यहां पर भी फीमर है, फीमर है, ठीक है, समझ रहे हो भाई। थाई बोन फीमर होती है तो यहां पर भी फीमर है। आगे पैर में देखोगे आगे यहां पर क्या होती है? टीबिया, पता है ना आपको, फुटबॉल खेलते हो तो आगे टीबिया होती है, पीछे फिबुला होती है, तो भाई यहां पर भी टीबिया ही है। क्या याद करना है आपको बताओ, अपनी तो याद है ना, उसी से हम कंपाइल कर रहे हैं भाई। कॉक्सा हमारी कॉक्सल थी तो यहां पर कॉक्सा है, समझ रहे हो। ट्रोकेंटर एक नई मैंने ऐड कर दी है। हमारी फीमर थी, यहां फीमर है। हमारी टीबिया थी, यहां पर भी टीबिया है। ये सबसे लॉन्गेस्ट है, लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट है, ठीक है। फिर हमारे एंकल में टार्सल थे, टार्सल बोन होती है छोटी छोटी एंकल के अंदर, पर यहां पर टार्सस हैं, ये 5 दिख रही है ना, ये टार्सस हैं, ठीक है। 5 सेगमेंट होते हैं टार्सस में। कितने सेगमेंट होते हैं? 5 सेगमेंट। 5 नहीं लग रहा, एस लग रहा है, 5 सेगमेंट होते हैं टार्सस के। बस इतना याद रख लो, इतना याद रख लो, और कोई जरूरत नहीं है। ये दो नखुने से लिख रहे हैं, नखुने से इनको क्लॉ बोल सकते हो, क्लॉ। चाहो तो इसमें एक गद्दी लगी होती है, एरोलियम, एरोलियम लिखा देता हूं, चलो उसको भी एरोलियम, मूवी देखिए बादशाह, बादशाह वो एक शूज पहनता है और खड़ी दीवार पर चढ़ जाता है। बस कभी कभी उसको भी बादशाह बनना होता है तो अपने एरोलियम वैक्यूम क्रिएटर होता है उसको दबाता है और खड़ी दीवार पर चढ़ के चला जाता है बादशाह, ठीक है। तो भाई ये भी बादशाह है, समझ रहे हो? ऐसे ही लेग यहां पर भी होगा, यहां पर भी होगा, सेम इधर होगा। पॉइंट सारे कवर हो गए, सारे पॉइंट कवर हो गए इस मैजिकल डायग्राम से। अब आप मानो या ना मानो <laughs> it is a magical diagram, क्योंकि मुझे पता है कि किस लेवल का डायग्राम है ये। आई या नहीं आई? तो ये पूरा का पूरा कवर हो जाता है हमारा विंग्स और लेग वाला पार्ट। अब लास्ट में बचती है एब्डोमिन, यहां इसकी पूरी एनाटॉमी खत्म हो जाती है, ठीक है। एब्डोमिन, ये पोर्शन नीचे वाला एब्डोमिन, कितने सेगमेंट होते हैं एब्डोमिन के अंदर? 10 सेगमेंट होते हैं। कितने होते हैं? 10 सेगमेंट्स होते हैं, ठीक है। अब इसमें दो तीन चीजें बताऊंगा एब्डोमेन के अंदर। सबसे पहले मैं अभी डिस्कस किया था ना एनल सरसाय और एनल स्टाइल, इसकी बात कर लेते हैं पहले। एनल सरकाय और एनल स्टाइल, चलो डायग्राम बनाता हूं इसका।
ठीक है, चलो ठीक है। मान के लो ये तो है मेल, तो ये है फीमेल, ठीक है। ये इसका 9th segment है, ये सॉरी ये इसका 8th segment है, ये 9th segment है, तो ये वाला कौन सा होगा, 10th segment होगा, ये 10th segment होगा, ये 9th segment होगा, ये 8th segment होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन समझना कैसे कैसे पूछे जाएंगे, मैं सारी चीजें क्लियर करूंगा। ये जो दिख रहा है ना आपको, ये अनसेगमेंटेड ये वाला स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको बोलते हैं एनल स्टाइल। ये जो दिख रहा है ना ये और ये, इनको बोलते हैं एनल सरकाई, एनल स्टाइल और एनल सरकाई। चलो अब बात आती है, ठीक है। तो मैं इन दोनों के बारे में बात करूंगा, एनल स्टाइल और एनल सरकाई के बारे में, ठीक है। ये इसके बारे में बात चलेगी यहाँ पर और इसके बारे में बात चलेगी, ठीक है। तो पहले बता दूं मैं आपको, ये एब्डोमेन में होते हैं। अगर मैं एनल स्टाइल की बात करता हूं, only present in male, female में एनल स्टाइल नहीं होते, ऐसे समझो। स्टाइल यहां कौन मार रहा है, स्टाइल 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 यहां पर मेल मार रहा है, ऐसे समझ लो, ठीक है। मतलब यार तरीके हैं कुछ याद रखने के, अटपटे वर्ड आपको आसानी से याद हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोल रहा हूं कि उल्टा है यहां पर, ठीक है। मान लो यार, ठीक है, यहां पर मेल में स्टाइल है, फीमेल सिंपल सादी है, ठीक है, सिंपल सीधी सादी है, उसके पास स्टाइल नहीं है। Style only present in male. तो एनल स्टाइल मेल के पास होते हैं, जबकि एनल सरकाय मेल के पास भी होते हैं और फीमेल के पास भी होते हैं, ठीक है। तो मैं एक एक पॉइंट लिख रहा हूं, समझना।
Anal style present only in male, जबकि इसकी बात करते हैं anal cerci present in both sex, both sex मतलब मेल एंड फीमेल। एक बात समझ में आ गई? आ गई होगी, आ गई होगी। अब दूसरा पॉइंट की बात कर रहा हूं। अगर मैं एनल स्टाइल की बात करता हूं, 9 सेगमेंट पर होते हैं और अनसेगमेंटेड होते हैं, ये 10 सेगमेंट पर होते हैं और सेगमेंटेड होते हैं, ठीक है। प्रेजेंट देखो अनसेगमेंटेड, अनसेगमेंटेड होते हैं, प्रेजेंट ऑन 9th segment, जबकि ये सेगमेंटेड होते हैं present on 10th segment, 10th segment, और 10th segment पर ये प्रेजेंट होते हैं। अगर मैं एनल स्टाइल की बात करता हूं बेटा, तो ये कॉपुलेशन में हेल्प करते हैं। जो मेल होता है फीमेल वॉल्वा को ओपन करने में, मेल होता है फीमेल वॉल्वा को ओपन करने में इसको यूज करता है, help in copulation, help in copulation. जबकि अगर मैं बात करता हूं एनल सर्काई, इनके ऊपर साउंड रिसेप्टर होते हैं, ये सेंसरी नेचर के होते हैं, sensory in nature, sensory nature के होते हैं, साउंड रिसेप्टर्स होते हैं इनके ऊपर, जो कहीं ना कहीं जैसे मैंने अर्थ के नीचे कोई भी हलचल होती है, कॉन्टिनेंट्स प्लेट्स ऊपर नीचे होते हैं, ठीक है। ये कह सकते हो अगर समझो कि अर्थक्वेक आता है तो अर्थक्वेक का इनको इनके हेल्प से पहले ही पता चल जाता है, यानी साउंड को रिसीव कर लेते हैं अर्थ के नीचे से भी, इतने सेंसरी होते हैं, ठीक है। तो ये मेन बातें ध्यान रखना है, इन पर डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिल जाएगा एब्डोमेन में, ठीक है। तो एब्डोमेन तक यहां तक कोई डाउट शाउट होना नहीं चाहिए मेरी समझ से तो, ठीक है। यस या नो? 40 हो गए, ठीक है। चलो आज इतना ही रखेंगे। अब अगला जो हमारा समझना, अगला जो हमारा लेक्चर होगा वो लास्ट लेक्चर होगा इसका, उसमें थोड़ा सा मैं एब्डोमेन में जेनिटल पाउच के बारे में बताऊंगा, जेनिटल चैम्बर के बारे में बताऊंगा, और सीधा मैं इसकी पूरी फिजियोलॉजी एनाटॉमी की बात करूंगा, जिसमें हम सारे सिस्टम डिस्कस करने वाले हैं एक सिंगल लास्ट लेक्चर में।
तो एक लेक्चर बचा हुआ है, इस लेक्चर को आपने एंजॉय किया होगा, एक बार कमेंट जरूर कर दो यार, ठीक है, पता चल जाता है तुम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, हम लोग सही पढ़ा रहे हैं नहीं पढ़ा रहे हैं, वास्तव में जो मेहनत कर रहे हैं वो आपको मतलब सही डायरेक्शन में ले जा रही है, आपको कुछ बेनिफिट हो भी रहा है नहीं हो रहा, यार कमेंट तो कर दिया करो, ठीक है। चलो ठीक है, तो अगला लेक्चर जो आएगा उसके अंदर इसका एंड कर देंगे, ठीक है। जेनिटल पाउच बता करके मैं एनाटॉमी स्टार्ट करूंगा इसकी, ठीक है। Thank you बेटा, ऑल the best, bye, मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर।